नागरिक बंदो इस सभा में उपस्ते सभी सम्मानुनिय माताओ बेहनो हमारे भारत स्वाभिमान के गोवा राजी के अभ्यक भाईश्री स्टूरज काने कर जी भारत स्वाभिमान अभ्यान के मंदल प्रभारी भाईश्री विश्वास जी भारत स्वाभिमान उत्तर गोवा महिला प्रभारी वहन निंदा जी भारत स्वाभिमान उत्तर गोवा के अभ्यक भाईश्री भरतेश जी भारत स्वाभिमान के तालुका अभ्यक भाईश्री संदेश जी युवा समन्वयक भाईश्री धन्राज जी आज की सभा को गौरो फ्रदान करने के लिए आये गौवा-विधान सभा के माननिय सदस्य भाहिश्री अनम्त सेठ जी हमारे गौवाराथ्य के भारत स्वाभिमान के फाउंडर मैम्बर और मेरे संभाननिय भाहिश्री दिनेश भागिला जी परम सम्मानिये डॉक्टर लेले जी जो यहाँ उपस्तित हैं मैं आप सब को प्रणाम करता हूँ आपका बहुत आभार व्यक्ष करता हूँ कि इतनी सुंदर व्यवस्था आपने की है और मुझे आपसे संबाद करने का मौका मिला है भारत स्वाभिमान नाम का अभ्यान पिछले एक वर्ष से भारत देश में चल रहा है परम सम्मानिये परम पूजिनिये स्वामी राम देव जी ने यह अभ्यान शुरू किया पाँच जन्वरी 2009 को अभ्यान शुरू हुआ हरिद्वार नाम के नगर से उत्तर भारत में अभी यह अभ्यान भारत के 680 जिलों में फैल गया है और इस अभ्यान को चलाने में 2,4,000 योग सिक्षक तन मंधन से राम दिन लगे हुए है अगले दो वर्षों में 11,00,000 से जादा योग सिक्षक इस अभ्यान में शामिल होने वाले हैं उसके लिए हर महीने अभ्यान की तरफ से प्रसिक्षा शिजिर का आयोजन होता है पिछले एक वर्ष में 33 प्रसिक्षा शिजिर आयोजित हुए हैं हरिद्वार में गोवा राज्यका, महाराश्प राज्यका, आंद्यप्रदेश, तमिलनाडू, करनाट, फेरल, फिरमद्यप्रदेश, उस्तरप्रदेश, बंगाल, आसाम, आदियादी भारत के सभी राज्यों के 33 शिजिर हो चुके हैं अगले मई के महिने से परंपु जिलिये स्वामी रामदेवजी एक-एक जिले का शिजिर करने के लिए स्वयम जाने वाले हैं और सबसे खुशी की बात है कि परंपु जिलिये स्वामी रामदेवजी का फहला शिजिर गोवा राज्य में एक मई से चार मई तक हो रहा है दो बर्श तक ये शिविर आयोजित होते रहेंगे और दो हजार वारे के अंक तक हम 11 लाथ योग शिक्षकों को इन शिविरां के माद्धियम से तैयार कर लेंगे। पुल मिलाकर लगबं साड़े तेरे लाथ योग सिक्षक हमारे हो जाएंगे। और साड़े तेरे लाग योग सिक्षकों के होने का अर्थ है भारत के हर गाओं में कम से कम हमारे दो योग सिक्षक होंगे भारत में इस समय 6,38,365 गाओं हैं हर गाओं में दो योग सिक्षक हमारे हो जाएं तो भारत स्वाविमान का एक बहुत बड़ा लक्ष और उद्देश हम पूरा कर पाएंगे भारत स्वाविमान का उद्देश है क्या, लक्ष क्या है भारत स्वाविमान के दो ही लक्ष है पहला लक्ष है भारत के नागरिकों को स्वस्थ बनाना निरोगी बनाना, रोगमुक्त करना, उनको आरोग ये प्रदान करना ये पहला लक्ष है और भारत स्वाविमान का दूसरा और आखरी लक्ष है भारत देश को निरोगी बनाना, भारत देश को रोगमुक्त बनाना, भारत देश को आरोग के शादी बनाना भारत के नागरिकों को और भारत देश को दोनों को निरोगी स्वस्व और आरोग के देना ये हमारे भारत स्वागिमान का लख्ष है भारत के नागरिकों को स्वस्व बनाने का काम हमने क्यों शुरू किया इसकी आवशक्ता क्या है इसकी आवेशक्ता ये है कि आजादी मिलने के 63 वर्षों के बाद भी हमारे देश के लोगों को चिकित्सा और स्वास्त की सुविधाएं उपलब नहीं है हमारी भारत सरकार के आंगलों के अनुसार भारत देश में 115 कोटी नागरिक रहते हैं और 115 कोटी नागरिकों में 77 कोटी नागरिक गंबीर बीमारियों के शिकार है पांच कोटी 70 लाख भारती नागरिकों को Diabetes नाम का रोग हो चुका है 4 कोटी 50 लाख भारत वासियों को हिर्दय अवरोद का रोग है हर्ट में ब्लॉकेज है करीब आठ गोटी भारतवासियों को कैंसर नाम की गंबीर वीमारी है जिसमें 24 लाक भारतवासी हर साल मर जाते हैं 12 गोटी भारतवासियों को आंखों के विबिन रोग है जैसे आँख से दिखता नहीं है रात में नहीं दिखता नाइट ब्लाइनेस है, डे ब्लाइनेस है, रेटिनल डिटेच्मेंट है, ग्लूकोमा है और केटरेक्ट है चौदे कोटी भारतवासियों को दमा है, अस्थमा है, ब्रॉंकियल अस्थमा है और ट्यूवर कुलोसिस है सत्रे कोटी भारतवासियों को अर्थराइटिस है और गाउट है और अर्थराइटिस के दो हिस्से हैं औस्टियो अर्थराइटिस, रिमेटिड अर्थराइटिस और गाउट भेंकर खतरनाक रोग में गिना जाता है 20 कोटी भारतवासियों को हाइपर टेंशन है उच्छ रख्ट दबाओ है और दस कोटी से जादा भरतवासियों को निम्न रख्ट दबाओ है लो ब्लड प्रेशर की बीमारी है ऐसा कुल मिलाकर 77 कोटी भरतवासी गंबीर लोगों के शिकार है अब एक तरफ 77 कोटी नागरिक हैं जिनको गंबीर बीमारियां है छोटी मोट सर्दी खासी जो काम बुखार अगर इनको घिल लिया जाए तो करीब सौकोटी नागरिक है जो इन सब बीमारियों से ग्रफिक है अब समस्या यह है अपने देश की कि सौकोटी बीमार नागरिकों का इलाज करने के लिए भारत सरकार के पास जो फंड्स हैं जो पैसे हैं व वर्ष में हमारी जो केंड्र सरकार है वो चिकित्सा और स्वास्त की व्यवस्ता के लिए 22,300 कोटी रुपए खर्च करती है अभी थोड़े जिन पहले भारत सरकार ने बजट प्रस्तुत किया था 26 फरवरी 2010 को हमारे देश के माननिये वित्यमंत्री श्री प्रणम मुखरज बजट का जब भाशन देना शुरू किया और मैंने पूरा भाशन उनका ध्यान से सुना तो इस बार के बजट में माननिये वित्यमंत्री ने कहा कि हम 22,300 कोटी रुपए खर्च करेंगे चिकित्सा और स्वास्त के लिए लेकिन भाशन देते समय आगे उन्होंने एक वाक्य बोला जिसको सुनकर मेरा दिल बैठ गया उन्होंने कहा कि ये 22,300 कोटी रुपए जो खर्च होगा इसमें से 85 तका 85 परसेंट जो खर्च होगा वो चिकित्सकों की पगार, सेलरी, तनखाट ये लिए आदी पे ही चला जाएगा केंडर सरकार के सारे देश में जो हॉस्पिटल चलते हैं, जो हस्पताल चलते हैं उनमें जो चिकित्सक सेवाएं दे रहे हैं जो नर्सिज हैं, जो वार्ड बॉय हैं और हस्पताल का पैरामेडिकल स्टाफ हैं इन सब की सेलरी, तनखा, टीए, बीए, उनका हाउस रेंट अलाउंस आधी आधी इन सब में लगबग 20,000 कोटी रुपए खर्च होगा और भारत के नागरिकों की आउशधियों पर 2,300 कोटी रुपए खर्च होगा तब मैंने तुरंट हिसाब निकाला कि 2,300 कोटी रुपए नागरिकों का खर्च है और 20,000 कोटी रुपए व्यवस्था का खर्च है माने जो चिकित्सा की व्यवस्था चल रही है उसका खर्चा 85 टका है और जिन लोगों के लिए व्यवस्था चल रही है उनका खर्चा सिर्फ 15 टका है ऐसी विचित रिस्थती हमारे देश में है नागरिकों के लिए लोगतंत्र चल रहा है नागरिकों के लिए जो लोगतंत्र चल रहा है नागरिकों पर खर्चा सबसे कम है और तंत्र का खर्चा सबसे ज़्यादा है लोगों पर खर्चा नहीं होता है तंत्र जो चलाया जा रहा है उस पर खर्चा हो रहा है अब 20,000 कोटी तो चला गया सैलरी की एडिये में 2300 कोटी बचेगा और 100 कोटी नागरिक अगर बीमार हैं सारे देश में गंबीर और सामानी रोगों से तो एक नागरिक के हिस्ते में मातर 23 रुपए आने वाला है खर्चे का आपको नहीं लगता कि सरकार आपके साथ मजाग कर रही है और ऐसा क्रूर मजाग कर रही है हमारी सरकार पिछले 63 वर्षों से कि नागरिकों की चिकत्सा व्यवस्था अगर करनी है तो एक नागरिक के लिए सरकार के पास सिर्फ 23 रुपए है 23 रुपए में तो सरदी जुकाम भी ठीक नहीं होने वाला है गंबीर बीवारियों का तो कोई इलाज क्या करा पाए और ये सच्चाई तब है जब सरकार हमसे ही पैसे लेती है बजट बनाने के लिए टैक्स के रूप में केंद्र सरकार ने इस बार भारत के एक एक नागरिक से टैक्स के रूप में जो पैसा लिया है वो 8,460 रुपए है हर एक नागरिक ने केंद्र सरकार को टैक्स के रूप में 8,460 रुपए दिया है और बदले में सरकार उस नागरिक के स्वास्थ के लिए 23 रुपए खर्च करेगी मने सरकार लेती तो ज़्यादा है आपसे और बदले में देती तो बहुत कम है बीच का पैसा सारा व्यवस्था में चला जाता है इसलिए किसी भी आदमी की चिकित्सद्ला सरकार के द्वारा संभ़व नहीं है माने भारत के किसी भी नागरिक का इलाज सरकार नहीं करा सकती दूसरी एक और गंभीर बात है हमारे देश में चिकितसकों की संख्या बहुत कम है भारत में जो बीमार लोगों की संख्या है उसकी अनुपात में चिकितसक बहुत कम है हमारे भारत सरकार के आंकलों के अनुसार भारत में कुल मिलाकर 25 लाख चिकित सकते हैं MBBS मने एलोपेथी वाले, BHMS मने होमियोपेथी वाले, BAMS अर्था तायरुवेद वाले, BUMS मने यूनानी पद्दिती वाले ये चार चिकित सा पद्दितियां सरकार के द्वारा माननिता प्राफ हैं, इन में कुल चिकित सक 25 लाख हैं और इन में से 7 लाख चिकित सक भारत छोड़ कर भाग गए हैं वो अमेरिका चले गए हैं, यूरोप चले गए हैं, तो भारत में सेवा देने के लिए सिर्फ अठारे लाग चिकितसक बचे हैं, अब अठारे लाग चिकितसक हैं और सौ करोर बीमार हैं, कैसे इलाज हो सकता हैं? सवाल ही नहीं होता. कोई इमांदर से इमांदर चिकितसक हर दिन सुबह 6 बजे से इलाज करना शुरू करें और रात 9 बजे तक मरीजों को देखें, तो एक दिन में 100 से जादा मरीजों का इलाज नहीं कर सकता, इस द्रश्टी से सिर्फ दो कोटी नागरिकों का ही इलाज संभव हैं, बाकी का तो इलाज ही नहीं हो पाएगा, मैंने भारत सरकार के सवास्तमंत्री को नहीं को लिखा था और यह पूछा था, कि भारत में सभी नागरिकों को चिकितसा सुबिदा कितने वर्षों में मिल जाएगी, तो स्वास्तमंत्री हुने कहा साड़े तीनtechn कों मिल जाएगी, सभी को चि 63 साल आज़ादी के हुए तो 25 लाग चिकित्सक तयार हुए और 63 साल होंगे तो 25 लाग और चिकित्सक हो जाएंगे खुल मिलाकर 3.30 साल में इतनी चिकित्सक हो जाएंगे कि सभी को सुगिधा बिल जाए चिकित्सकी लेकिन स्वास्त मंतली ने उस पत्र में नीचे एक नोट लिखा था वो जरूर मैं सुनाऊंगा उस नोट में लिखा था कि ये साड़े तीन सो साल में सभी को चिकित्सा तब मिल पाएगी जब एक भी नए बच्चे का जन्म ना हो इस देश में 3.500 साल कर माने हमारी आबादी ना बढ़े हमारी लोग संख्या ना बढ़े तब जाकर 3.500 साल में आप सभी को सरकार चिकित्सा उपलब्द करा देगी ये तो कभी संभव ही नहीं है कि हम चिकित्सा सुविधा उपलब्द करने के लिए अपनी आबादी रोख लें तब तो देश के खतम हो जाने का खत्रा पैदा हो जाएगा क्योंकि यूरोप और अमेरिका में कोई भी देश अपनी लोग संख्या धटाना नहीं चाहता उन सभी देशों में लोग संख्या बढ़ाने का वियान चल रहा है कोई देश नहीं चाहता कि उनकी लोग संख्या कतम हो हम कैसे चाहेंगे इसका सीधा सार्थ है कि लोग संख्या बाड़ होती रहेगी सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी रहेगी वो किसी की चिकित्सा सुविदा उपलब्द नहीं करा पाएगी इससे भी जादा और एक गंभीर प्रश्न है कि हमारे भारत में गरीबी इतनी भयंकर है कि 84 कोटी नागरिक तो औशद खरीद कर ही नहीं खा सकते 84 कोटी नागरिक इस देश में इतने गरीब है जो एक दिन में 20 रुपए भी नहीं खर्च कर पाते जो नागरिक एक दिन में 20 रुपए खर्च नहीं कर सकते वो किसी भी चिकित्सा पध्यती से चिकित्सा नहीं करा सकते क्योंकि चिकित्सा बहुत महंगी हो चुकी है मैं दो तीन उधारण अगर आपको दूँ कि आपको माननीजे हर्ट्रटेक आजा हिर्देक हाथ हो जाए और आप एलो पैथी चिकित्सा में एंग्यो प्लास्की कराने के लिए जाए तो कम से कम देड़ लाख रुपए आपका खर्च होगा एंग्यो प्लास्की के ओपरेशन अगर आपने बाईबास सरजरी कराई तो ढई तीन लाख रुपए तक खर्च हो जाएगा आपका ओपरेशन अगर आपकी किट्नी खराग हो चुकी है और किट्नी को ट्रांस्प्लांट कराना चाहते हैं तो कम से कम साड़े तीन लाख रुपई का खर्च है अगर लीवर आपका खतम हो गया है और नया लगाना चाहते हैं तो साड़े चार से पांच लाख रुपई का खर्च है तो भी पांच साथ सो रुपए तो कम से कम खर्च होने वाले हैं वाइरल फीवर आ जाए बैक्टीरियल कोई बीमारी आपको आ जाए या तो छोटी मोटी चीजों से लेके बड़ी बीमारियों तक आप चले जाए हजारों लाखों रुपए का बिल बनता है अब चिकित्ता भ दवाओं की बहुत जादा कीमतें बढ़ गई हैं कैंसर का इलाज करने वाली जो दवाएं 1991 के पहले 10-15,000 रुपए में मिलती थी अब वो दवाएं देव से 2,000,000 रुपए में आती हैं इतनी महेंगी चिकित्ता है हमारे देश और 84 कोटी नागरिकों के पास एक जिन में ख तो गरीबी के कारण सब लोग चिकित्सा नहीं ले सकते चिकित्सकों की संख्या कम होने के कारण चिकित्सक उपलब्द नहीं है सेवा देने के लिए और हमारे देश की सरकार के पास बजट नहीं है पैसा नहीं है चिकित्सा सुविधाओं के लिए इन तीन कारणों से भार परमाण में आपको देना चाहूं तो वो यह है कि भारत के लोग जो प्राइवेट चिकित्सा कराते हैं निजी डॉक्तरों के पास जाते हैं उनकी फीस देते हैं ओपरेशन का खर्च उठाते हैं और दवाओं का खर्च उठाते हैं उसी में एक साल में सात लाग कोटी रुपए खर्च हो जाता है और ये मैं नहीं कहता विश्व स्वास्थ संगठन के आंकले हैं World Health Organization का कहना है कि भारत में चिकित्सा सेवाओं के महगा होने के कारण जो लोग चिकित्सा सुमिधा उखलत कर पा पाते हैं उनका सात लाग कोटी रुपए खर्च हो जाता है और इतना सारा खर्च होने के बाद भी कई बार बहुत सारी बीमारियों का इलाज नहीं हो पाता डाइबिटीज का हमारे पास कोई इलाज नहीं है हाइपरटेंशन का कोई इलाज नहीं है डाइबिटीज और हाइपरटेंशन में डॉक्टर कहते हैं कि जिन्दगी वर दवा खाओ तब आपको बीमारी कंट्रोल होगी दबा खाना बंद कर दोगे बीमारी फिर आ जाए गाउट का हमारे पास इलाज नहीं अर्थराइटिस का हमारे पास इलाज नहीं कैंसर का हमारे पास इलाज नहीं दमा कभी ठीक नहीं होता सारे डॉक्टर कहते हैं दमा दम निकलने के बाद ही ठीक होता मरीज मर जाता है उसके बाद दमाठी कोपा तो ऐसी गंबी रिस्थती हमारे देश में है उस गंबी रिस्थती में क्या किया जाए हमारे भारत की एक बड़ी महान परंपरा है जो दुनिया के किसी देश में नहीं है सर्वे भवन्त सुखने सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्रान पश्यंतु, माकश्य दुख भाध हुए सब सुखी हों, सब मिरोगी हों, किसी को कोई दुख ना हो सब के चहरे प्रसंदता से खिले हुए हो, ये भारत की परंपरा है और चिपित्सा सुविधाओं के नाम पर किसी की कोई व्यवस्था नहीं है सब दुखी ही दुखी है, सुखी होने की दूर दूर कट संभावना नहीं है तब हमारे सामने एक यक्ष प्रश्ण है, और एक धर्म संकट है कि या तो भारत की परंपराओं को बदला जाए सर्वे भवंत सुखने की जो परंपरा है इसको छोड़ दिया जाए और सर्वे भवंत दुखने कहना शुरू कर दिया जाए या तो एक काम ये करें और या कोई ऐसा अभयान हम चलाएं पूरे देश में जो सर्वे भवंत सुखने की परंपरा को पुने इस्थापित करे और लोगों को चिकित्सा और स्वास्त उखलब्द कराए तो भारत स्वाभिमान नाम का अभियान इसी सर्वे भवंत सुखने की परंपरा को भारत में बढ़ाने के लिए शुरू हुआ है और इस अभियान के तहट हमने 2,40,000 योग सिक्षकों को योग प्राणायाम और आयुरुवेट का ज्यान देकर गाउं गाउं भेजना शुरू किया है ताकि हर व्यक्ति को आरोग दिया जा सके, निरोगी बनाया जा सके, स्वस्थ बनाया जा सके दिना किसी खर्चे के, टैक्स फ्री, कॉस्थ फ्री, साइड इफेक्ट नहीं और एक्सपाईरी डेट कुछ बिने ऐसी चिकित्पा व्यवस्था का नाम है योग प्राणायाम और इसी के लिए चलने वाला संगठन है भारत स्वादिमान मुझे बहुत खुशी है ये कहते हुए कि आपके विचोलीन तालुका में हमारे कम से कम 150 योग कख्षाएं प्रतिदिन चल रहे हैं और 350 से जादा योग सिक्षक इन कख्षाओं में अपनी सेवाएं दे रहे हैं सारे देश में तो 240,000 योग सिक्षक सेवाएं दे रहे हैं अकेले दोचोलीन तालुका में 385 योग सिक्षक इन कख्षक इन कख्षाओं दे रहे हैं बहुत खुशी है मुझे और गर्व है मुझे आप सभी गोवा के भाई वहनों पर जिनोंने ये अभिक्रम अपने हाथ में लिया है हमारी तमन्ना है कि भारत के हर गाउं में कम से कम दो योग सिक्षक सेवा देने वाले हो जाएं जो लोगों को योग और प्राणायाम इतना सिखाएं कि लोग अपनी बीमारियों का इलाज उसी से कर पाएं योग और प्राणायाम धारत की सबसे पुरानी चिकित्सा पद्धिती है, हजारों लागों वर्ष पुरानी चिकित्सा पद्धिती है, महर्शी पतंजली ने इस चिकित्सा पद्धिती का अविश्कार किया और परमकुजनी स्वामी रामदेव जी ने इस योग प्राणायाम की चिकित्सा प्रध्यति को पुने इस्थाफित किया सारे देश में और दुनिया के सामने पिछले 2001 से लगातार 2010 तक मने नौ वर्षों में इस योग-प्रणायाम की चिकित्सा प्रध्यति के माध्यम से हमने ये सित्ट किया कि जो डायगिटीज ठीक नहीं होती किसी भी चिकित्सा प्रद्यतिपं वो योग प्रणाय में थीख हो जाती है 40-40 साल पुराणी डाइविटीज वाले ہजारों लाखों मरीजों ने योग और प्रणायाम करके थीट महिने में अपनी डाइविटीज को थीख किया है और आज उनकी शुगर इतनी नॉर्मल है कि वो एक दिन में 2500 ग्राम भी मिठाई खा जाएं तो शुगर उनकी एक प्रतिशत भी नहीं बढ़ती ऐसा चमतकार योग और प्राणायाम के द्वारा संभव हुआ है जिनको 20-20 साल से हाइपरटेंशन था और हर दिन 8-10 गोलियों से लेकर 20-25 गोलियां खाते थे उन्होंने योग प्राणायाम के द्वारा अपना हाइपरटेंशन मात्र 3-4 दिनों में और अधिक से अधिक 15 दिनों में सामन में किया जिनको गाउट था अर्थराइटिस था 20-20 साल से जो बिस्तर पे पड़े रहते थे चल नहीं पाते थे उन्होंने योग प्राणायाम के द्वारा अपना अर्थराइटिस थीख थिया है गाउट थीख थिया है माताओं को बहनों को गरभाशे में बड़ी गाठ हो जाती है त्यूमर हो जाता है योग और प्राणायाम के द्वारा लाथों माताओं ने अपनी गरभाशे की गाठ को गलाया है ब्रेंट यूमर बहुत सारे लोगों ने अपना ठीक पिया है योग प्राणायाम के द्वारा और अब तो जो कैंसर किसी तरह से ठीक नहीं होता वो योग और प्रणायाम से ठीक हो रहा है ब्लड कैंसर तो सबसे आसानी से ठीक हो रहा है योग और प्रणायाम की मदब से आहर वली का कैंसर टेट में होने वाले किसी इस्थान का कैंसर गुदादवार का कैंसर, रेक्टम कैंसर ये चार कैंसर तो बड़े आसानी सठीक होते हैं मैं आजकल हरिदवार में रहता हूँ हर दिन हमारे आँग दो हजार मरीज आते हैं उन में से कम से कम सो से देल सो मरीज कैंसर के होते हैं और वो अंतिमिस्थती में होते हैं तब हरिदवार आते हैं और मैंने देखा है कि उनके पास जो कादज लेके आते हैं। ये तो कोई चमतकार हो गया आपका कैंसर तो बिल्कुल ठीक हो गया और वो सिर्फ योग और प्राणायाम से संभव है ऐसी अद्वुत चिकित्सा पद्दती अगर हमारे देश में हजारं वर्षों से है जो सभी बीमारियों का जड़ से उपाय कर सकती है इलाज कर सकती है तो कि ज्यान को आज भारत के गाउं गाउं तक पहुंचाने का काम हमारा भारत स्वाभिमान अभियान कर रहा है और हमारे योग सिख्षक इसी काम में लगे हुए हैं मैं आप सभी नागरिकों से ये निवेदन करने आया हूं कि आप भी हमारे इस अभियान का लाभ लीजिए और भारत स्वाभिमान की कख्षाओं में आकर योग और प्रायाम सीख्ये हर दिन सुबह पांच बजे से कख्षाओं होती हैं मैंने बताया भीचोलिन तालुका में 150 से ज़्यादा कख्षाओं नियमित चल रही हैं आप किसी भी कख्षा में आ सकते हैं माताओं बेहनों के यह अलग कख्षाओं होती है भाईयों के लिए अलग कख्षाओं हैं और इन में शामिल होकर योग प्राहयाम आपटी सीख सकते हैं और जरूरत पड़ने पर आँद दूसरों को भी सिखा सकते हैं पहले आप योग साधत के रूप में हमारे हां आयें प्राणायाम और सकता कोटी कोटी रुपए एक तरफ रख दीजे और योग प्राणायाम सिखाने का जो आनन्द आपको मिलेगा वो किसी भी संपत्ती से बढ़ा है यह मैंने खुद अपने धीवन में महसूस किया है हमारे सारे योग सिख्षक हर दिन इस आनन्द को महसूस करते हैं भारत में आप वेद को पढ़िए रिदवेद पढ़िए यजुरवेद पढ़िए सामवेद पढ़िए अधरवेद पढ़िए उपनिशत पढ़िए ब्रामण ग्रंतों को पढ़िए पुराने कोई भी शास्त्रिय ग्रंतों को पढ़ें तो सभी जगे एक बात लिखी गई है वो ये कि जीवन का अंतिम उद्देश क्या है, तो योग प्राणयाम करते हुए मोक्ष की प्राप्ति, हमारे जीवन का आखरी उद्देश क्या है, मोक्ष की प्राप्ति, अगर हमें मोक्ष प्राप्त करना है, तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, पहले मुझे ऐसा लगत कि मुक्शों प्राप्ट करने के लिए बड़ी तपस्या गरती है कि कि त्याद करना पड़ता है। हिमाले में जाके तपस्या करने पड़ती है। वस्त्र बदलने पड़ते हैं वेश बदलना случай Geme कि सुखों से सब दूर जाके दुखों में जीवन लिकाना पड़ता है ऐसा मुझे लगता था लेकिन थोड़े दिन से मैंने परमकुजनी स्वामी रामदेव जी के जो आचारे हैं जिनोंने स्वामी जी को सिख्षा दी आचार प्रद्युम्न जी उनसे वेद पढ़ना शुरू किया और एक दिन वो मुझे वेद का अभ्यास कराते हुए एक सूत्र पढ़ा रहे थे जिस सूत्र में लिखा गया है कि किसी भी व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ती हो सकती है बस उसको अपने जीवन में दो काम करने हैं वो व्यक्ति अमीर हो या गरीव हो वो व्यक्ति हिंदू हो या मुसलमान ह वो व्यक्ति इसाई हो या जैन हो, वो व्यक्ति बॉद्ध हो या पारसी हो, किसी भी संप्रदाई का हो, किसी भी जाती का हो, किसी भी समाज का हो, किसी भी वर्ग का हो, हर व्यक्ति को मोक्ष प्राप्त हो सकता है, बस उसके लिए दो शर्तें पूरी करने हैं, पहली शर्त य कि सर्दीखासी जुकाम वुकार हैं शरीर के दुक हैं और भगवान के दिए हुए देव के दिए विवक कुछ दुख होते हैं तो दैखिक प्रयास करें तो आपको मोक्ष मिलेगा मैं आपके पास आया हूं इसी उद्देश की प्राप्ति के लिए मैंने आदा काम कर लिया है मेरे अपने जीवन के सभी दुख मैंने दूर कर लिये हैं अब आपके भी जीवन के दुख मेरे कारण से दूर हो जाएं तो मुझे मोक्ष मिल जाएगा और मुझे स्वर्ग की सीथ चाहिए लोग सभा राज्य सभा में जाने से कोई फाइदा नहीं क्योंकि पांच साल में स्वार्थ के लिए बीचो लिमाए और मेरा स्वार्थ है मुझे मोक्ष चाहिए उसके लिए आप पहले दुखों से दूर हो जाएए आप अपने शरीर को ठीक कर लिए योग प्राणायाम करिए आयुर्वेत का अपने जीवन में पादन करिए और अपने दुखों को दूर कर लिए तो मुझे मोक्ष मिलेगा मैं स्वार्थ चला जाओंगा फिर आप भी किसी के दुखों को दूर करा देना योग प्राणायाम से आपको भी मोक्ष मिलेगा आप भी स्वार्थ में आजाना हम सब वहीं इकठे हो जाएंगे और सुना है कि वहाँ कोई काम करने को नह मैंने मजार्थ में आपसे गंभीर बात कही है और वो गंभीर बात यही है मैं मोक्ष में जाओं आप सब हमारे साथ मोक्ष में जाएं ऐसी एक विद्या का नाम है योग प्राणायाम जिसको आप सीथें दूसरों को सिखाएं अपने दुख दूर करें और दूसरों के दु करता हूं और आमंत्र देता हूं कि आप भारत स्वाविमान अभयान के साथ जुड़ें योग प्राणयाम सीखें आयुरुवेद का पालन करें और अपने जीवन में हमेशा सुती रहें एक दो बातें आपसे और मुझे करनी हैं वो ये कि आयुरुवेद एक ऐसी चिकित्सा प्रद्यति है सारे देश और दुनिया में जो लोगों को ये सिखाती है लही कि अदुनिया में बाकि सभी चिकित्सा प्रद्द्तियां ये कहती है कि आप पहले बीमार पड़ो statements कि ए एलुपेथी प्रों होमियुपेथी भी यही कहती है लेकिन आयुरुवेद एक कैसी मैं आयरुवेद के पालने सकती नगर में होंगे नहीं तो गवा-राज्य में होंगे मैं तो मोटी-मोटी दो-ती कुना अच्छा है वीमारी आये नहीं कि आप रोगी बने नहीं हमेशा स्वस्थ रहें तंदुरुस्त रहें और यह बहुत आसान काम है आयुरुवेद में कहा गया है कि जो व्यक्ति अपने वात पित और कफ को संतुलित कर सकता है वो जीवन भर निरोगी रह सकता तो आपको एक छोटी सी बात कहना चाहता हूं आयुरुवेद की कि आप अपने वात पित और कफ को संतुलित रखनी जीवन भर आप निरोगी हो जाएंगे आप बोलेंगे वात पित कफ को संतुलित रखनी के लिए क्या करें आयुरुवेद की छोटी छोटी तीन चार बातें जरूरी है कि बात अगर विगड़ गया तो आपको असी से ज़्यादा रोग पैदा करेगा एक पी आठ और शून में असी रोग आते हैं जब बात विगड़ता है भुट्ने का दर्द, कमर का दर्द, कंदे का दर्द, जोडों का दर्द, हर्क टेक, हिर्देगा, कार्डिय करेस्ट, ब्रेन हैमरेज, टैरेलिसिस ये सब बात के विगड़ने के रोग हैं और असी से ज़्यादा हैं इसलिए बात को विगड़ने मत दीजे कभी पित को मत विगड़ने दीजे वरना पित के विगड़ने से चालीस रोग आते हैं गैस बनना, एसिडिटी होना, हाइपर एसिडिटी होना, अलसर होना, पैप्टिक अलसर होना, ये सब पित्त के विगड़ने के रोग हैं। और कफ को मत विगड़ने दीजे, क्योंकि कफ के विगड़ने से 20 रोग आते हैं। सर्दी होना खासी होना जुकाम होना मोटापा होना वजन बढ़ना ये सब कफ के विगडने के रोग हैं तो कफ को संतुलित रखिए पित्ट को संतुलित रखिए वाद को संतुलित रखिए अब आयुरवेद में वाद पित्ट कफ को संतुलित रखने के लिए बहुत सारे सू सूत्रों की कुल संख्या लगवग साथ हजार है उसमें से मैं तीन-चार सूत्र जरूर बताऊंगा आपको आप आज से ही इनका अपने जीवन में पालें करें आयुर्वेट में कहा गया है वात पित कफ को अगर संतुलित रखना है तो हमेशा खाना खाने के बाद पानी मत पीजिए इस सूत्र को ऐसे कहा गया है भोजन वन के अंत में विशं माने विष्के जैसा वारी वारी माने पानी भोजनके अंत में पानी जहर के जैसा है विश्के जैसा है माने भोजन के अंत में कभी भी पानी मत पीजिए आप बुलिएंगे क्यों नहीं पीना पानी इसलिए मत पीना कि जब आप भोजन करते हैं सारा भोजन आपके पेट में इकठा होता है पेट में एक इस्थान होता है उसको हम कहते हैं जठर, संस्कृत में जठर कहते हैं, हिंदी में आमाशय कहते हैं और डॉक्टरों की भाषा में एपिगेस्ट्रियम कहते हैं सारा भोजन आपका जठर में एकत्रित होता है जठर में अगनी जलती है भोजन को पचाने के लिए उसको जठर अगनी कहते हैं मिलाके कहते हैं जठर अगनी तो आप जैसे ही भोजन करते हैं अगनी प्रदीप्त होती है अगनी भोजन को पचाने का काम जैसे ही शुरू कर देती है तब तक आप गटा गट पानी पी लेते हैं और पानी उस अगनी को बुझा देता है और पानी में अगर अगनी को बुझा दिया तो अगनी फिर नहीं जलेगी तो भोजन नहीं पचेगा तो भोजन फिर सड़ेगा और सड़ा हुआ भोजन विश उत्पन करेगा और वो जिश आपके जीवन में 103 रोग पैदा करेगा इसलिए आईरवेल में कहा गया भोजन के अंत में पानी नहीं पीना तो आप पूछेंगे पानी कभी पीना कम से कम एक से देड़ घंटे के बाद पानी पीना आपने 10 बजे भोजन किया साड़े 11 बजे पानी पीना 11 बजे भोजन किया साड़े 12 बजे पानी पीना हमेशा एक से देड़ घंटे के बाद ही पानी पीना क्यों? क्योंकि एक से देड़ घंटे तक जो जठर अगनी प्रदीप होती है वो एक से देड़ गंटे में अपने आप शांत हो जाती है उतनी देर अगनी की जरूरत पड़ती है और एक देड़ गंटे में जब अगनी शांत हो जाती है तो सारे भोजन का रस बनना शुरू होता है और उस रस में से मास, मज़जा, रक्त, वीर, मल, मूत्र अस्पी मेद बनता है मल, मूत्र आपके काम का नहीं है शरीर उसको हर दिन छोड़ देता है बाकी सब चीज़ें शरीर के काम की है शरीर उसको धारण कर लेता है तो जब धोजन का रस बनना शुरूहो तब पानी की जरूरत शरीप को पड़ती है लगबग एक से देड़ घंटे के बाद ही पानी पीना अच्छा है यह पहला नियम है अगर आप पालन करेंगे जीवन भर आपको बाद पित्त कफ संतुलित रहेगा और बीमारी नहीं आएगी दूसरा नियम है आईरवेग का आपके मन में एक प्रश्न आ सकता है उसका समाधन करूं तब दूसरा नियम बता बहुत लोग मुझे यह पूछते हैं कि चलो भोजन के अंत में तो पानी नहीं पीना देड़ घंटे के बाद पिएंगे पहले पानी पीना क्या भोजन के पहले तो आईरवेग में कहा गया भोजन के 48 मिनट पहले आप पानी पी सकते हैं 48 मिनिट बिपोर और जितना चाहें उतना पानी पी सकते हैं फिर कुछ लोग पूछते हैं भोजन के मद्ध में पानी पी सकते हैं क्या भीच में तो मद्ध में पानी तब पी सकते हैं जब कोई एक्सिजन्ट हो जाए मतलब आप भोजन कर रहे हैं आपको खासी आ गई तो आप पानी पी लिजे बीच आप भोजन कर रहे हैं और आपको गले में कुछ फस गया भोजन तो थोड़ा पानी पी लिजे तो भोजन के मत में एक दो भूट पानी पी सकते हैं जरूरत पढ़ने पर अंत में डेर गंटे पर पानी पिए और पहले पीना है तो अड़ता लीज पिनक पिए एक आखरी बात मुझे कहनी है इस सुत्र में कि भोजन के बाद अगर कोई चीज पीना चाहते तो आयुरुवेद में कहा गया तीन चीजें पी सकते हैं भोजन के बाद एक तो ताक पी सकते हैं चाच दूसरा दूद पी सकते हैं और तीसरा जूस पी सकते हैं पलों का रस भोजन के तुरन बाद आप चाहें तो ताक पीजे चाच पीजे मजिगे पीजे बटर मिल्क पीजे ये भोजन के तुरन बाद पी सकते हैं दूद पी सकते हैं और जूस पी कीनि सब जूफीने के लिए आईवेज में कहा गया है कि सुबह सुबह पीएँ तो बहुत अच्छा नाक और मझी के बटरमिल्प के लिए κιedar को पीए तो बहुत अच्छा है और दूद पीने केलिए कहा तो रात के बोजन के बाद तुरंट दूस पी लिजे दुपहर के बोजन के बाद ताक और बटर मिल्क पी लिजे और सुबहर के बोजन के बाद जूस पी लिजे पानी डेड़ गंटे बाद पी अब आपके मिल में और एक सवाल आ सकता है कि एक तरफ आयुरुवेट कहता है क पानी मत पीओ दूसरी तरफ आयुरुवेट के ताथ पीलो ताथ में तो पानी ही है बतर मिल्क तो पानी से बनता है और जूस में तो पानी के अलाव़ा कुछ ही नहीं है तो ये क्या कॉंट्रडिक्शन है ये क्या पिरोदा भास है आयुरुवेट का ये कॉंट्रडिक्शन समझ में आ जाए तो बहुत अच्छा है आयुरुवेट में ये कहा गया कि ये जो पानी होता है पानी ये जब तक शुद्ध है अकेला है तब तक इसके अपने गुण इसम आपने हिंदी फिल्म का एक गाना सुना होगा पानी रे पानी तेरा रंग कैसा जिसमें मिलाएं उस जैसा तो पानी को आपने दही में मिलाया ताख बन गई तो इसमें पानी के गुण नहीं है दही के गुणा गई पानी को दूद में मिलाया आपने तो पानी में दूद के ग पानी गेंटे के पीना यह पहला सूत्र है आयुरवेद का इस सूत्र का पालन जो भी अपने जीवन में कर लेगा जीवन भर वाद पित्र का फुसका संपुलित रहेगा बीमारी आएगी ही नहीं चिकित्सा करने की जरूरत पड़ेगी ही एक दूसरा आयुरवेद का सूत्र है वो ये कि पानी को जब भी पीना घूट घूट भरके पीना सिप सिप करके पानी पीना थोड़ा थोड़ा पानी पीना जैसे चाय पीते हैं जैसे काफी पीते हैं ऐसे पानी पीना कभी भी गटा गट गटा गटे एक किलास एक लोटा पा से पानी की है आप मुच्छेंगे क्यों बात ऐसी है कि आपका जो मुँए ना इसमें लार बनती है हैं अग्रेजी में हम इसकोirie केते हैं और दूसरा अंग्रेजी में इसको होती है एलकिलाइन है तो पानी अगर आप एक-एक से पी रहे हैं तो बार-बार लार पानी के साथ मिलकर पेट में अंदर जाते हैं और पेट में हमेशा अमल बनता है एसिद बनता है तो पेट की एसिद को शांत करने के लिए शार की जरूरत पड़ते हैं और लार में सबसे जादा चाहर है तो आहिरुवेट कहता है कि थोड़ा थोड़ा पानी पीओ सिप सिप पानी पीओ ताकि जादा से जादा लार पेट में जा सके और पेट के अमल को शांत कर सके और आहिरुवेट में कहा गया जिनके पेट का अमल शांत रहता है उनको जीवन में कभी कोई करके पानी पीए मैं आपको एक छोटा सा उब्जर्वेशन बताना चाहता हूं मनश्य को छोड़कर सभी जीव जन्तु पानी को सिप सिप करके ही पीते मनश्य को चोड़कर सभी जीव जन्तु खाना खाने के दो घंटे बाद ही पानी पीटे आयुरवेद के दोनों नियम का पालन सारे जीव जन्तु करते हैं आप देख लिए किसी गाय को देखिए खाना खाते हुए मशी को देखिए बैस को देखिए खाना खाते हुए बैल को देखिए ये सब सुबह सुबह खाना खाते हैं, और खाना खाते समय आप इनके सामने पानी रख दीजे, वो पानी की तरफ मूँ भी नहीं दिखालते हैं, पीना तो बहुत दूर की बार, वो भूप पेट बरके खाना खाते हैं, फिर आराम से बैठ जाते हैं, फिर मूँ चलाते हैं, जुगाली करते हैं उसके दो तिन घंडे के बाद ही पानी पीते हैं किसी पक्षी को देखिए पक्षी सुबह-सुबह दाना चुकता है और दो घंटे कुंके आता फिर पानी पीता है तो सारे पशु पक्षी इसमें का पालन करते हैं और आप जानवरों को देखिए पानी को चाट चाट के पीते हैं पानी चाट कर पीता है शेर को देखिए पानी चाट कर पीता है चीते को देखिए पानी चाट कर पीता है गाय बेल भैस को देखिए पानी को मुझ में भर लेते हैं फिर एक गूप पानी को नीचे उतारते हैं बादेनी कि er के सभि पशुख अंगी पानी पीते हुए एक ऐसी दिते है क्राद ही पक्रण सब्रण करते हैं और मैंने नहीं अग्ण किसी पकषी की नियम का पालवेच यह सब बीमारियां मनुष्य का तो आप भी अपने जीवन में इन नियमों को पालन करें, ये दो नियम बहुत महत्तुके हैं, खाना खाने के देड़ गंडे बाद पानी पीना, पानी को सिफ सिफ करके पीना, तीसरा नियम है, सबेरे जब आप सोकर उठें, तो सबसे पहले पानी पीजी, उशा पान, दात साफ मत करिये, कुला मत करिये, दातुन मत करिये, ये सब रात को करके सोईए, दात साफ करने है, रात को करिये, कुला करना है, दातुन करना है, रात को करिये, सुबे उठते ही सबसे पहले पानी पीजी, उठते ही पानी पीजी, तो दो फाइदे होंगे, रात को जो लार म करो बनी है जो पानी के साथ सबंने चली जाए चाहेज और सुबह सुबह फाली रहता है तो री पानी प्लेएंगी सारा पानी बड़ी आँध में जा गार लाजप्त करेगा और बड़ी आज़िस लिखाउ अर्प में फ्रेश होके बाहर आजाएंगे और आयुर्वेट में कहा गया जो सुबह एक बार पेट साफ कर लेते हैं भूंकी जिन्दगी में रोग आने की दूर दूर तक संभावना नहीं है तो उसके ही सुबह सुबह पानी पी लिया करें कम से कम एक गिलास अधिक से अधिक तीन गिलास और चौथा और आखरी नियम है आयुर्वेट का जो मैं बताना चाहता हूं ठंडा पानी कभी भी मत पीजिए कितनी भी गर्मी पड़े कितना भी पसीना निकले रेफ्रिजरेट से कं होता है वह पानी ठंडा हूँ है और रेफ्रिजरेटर का पानी 10 डिग्री सेंपी ड्रेट का है बर्फ डाला हुआ पानि 4-5 degree centigrade का है यह दोनों ही पानी मत पीगे बहुत खराद है आप को लेंगे क्यों जब आप थंडा पानी पीते हैं तो पेट में गरम है और पानी तो ठंडा है गरम पेट में थंडा पानी जब आप जालेंगे तो जगळा होने वाला है या तो पानी पेट को ठंडा बास्तों में क्या होता है जब आप बहुत ठंडा पानी पीते हैं तो पेट पानी को गरम करता है जब पेट पानी को गरम करेगा तो पेट को अत्रिक्त रक्त की जरूरत पड़ती है, ब्लड की जरूरत पड़ती है तो सारे शरीर का रक्त पेट में जाके पानी को गरम करने लगता है और रक्त कोई जरूरत अगर ब्रेन को है और ठंडा पानी पी लिया तो जो पेट में जाएगा पानी को गरम करने के लिए तो ब्रेन को रख्त की कमी आजाएगी तो ब्रेन में कोई डैमेज हो सकता है कहीं भी रख्त की कमी आई तो डैमेज हो सकता है इसलिए ठंडा पानी मत पीज़े और तंडा पानी पीने से एक बढ़ सबसे बढ़ा दुश्परिनाम होता है हमारा जो लार्ज इन्स्टइशन है जो बड़ा आठ है वो एक खुले हुए पाइप के जैसा होता है लेकिन जब ठंडा पानी पीए तो वो पंद हो जाता है, संपुचित हो जाता है और लार्जिंटिस्टाइन अगर आपका संपुचित हुआ बार बार ठंडा पानी पीने से तो सुबह आपका कोट साफ नहीं होगा, संडास नहीं आएगा और जिनको पूर्ट साफ नहीं हुआ, चंडास नहीं हुआ, उनको जिन्दी पर रोग ही रोग आने वाइ है इसलिए मत पीजे थंडा पर तो आप बोलेंगे कैसा पानी के है सरदीयों के दिन में गुनगुना पानी पीजे, हलका गरम पीजे और गर्मियों के दिनों में मिट्टी के घड़े का पानी पी सकते हैं मिट्टी के घड़े के पानी का तात्मान शरीर के तात्मान के लगभग बराबर होता है शरीर का तात्मान 33 दिगरी संटीग्रेड है मिट्टी के घड़े के पानी का तापमानती लगवक 33 दिवरी के आस्पास होता है इसलिए मिट्टी के घड़े का पानी आप पी सकते हैं रेफ्रिजरेटर का पानी पीना बंद कर दीए और यह रेफ्रिजरेटर पानी रखने के लिए नहीं बनाया है यह रेफ्रिजरेटर बनाया गया है और उशदियों को रखने के लिए आप पानी रखकर तो उसका दुरूपयोग कर रहा है इसलिए रेफ्रिजरेटर में पानी रखना बंद कर देजा मिट्टी के घड़े में माटले में पानी रखिए उसको पीज़े अब इसका एक पाइदा और है सारे भारत वासी जिनकी घरों की संख्या 21 कोटी है भारत में 21 कोटी परिमार है अगर सब एक-एक मिट्टी का घड़ा खरीद में तो भारत के एक कोटी से ज़्यादा तुम्भार कारीगरों को जिन्दगी भर के लिए रोजगार मिल जाएगा और उनका पुन्य हो जाएगा हमें स्वर्ग में जगे मिल जाएगी मोख्ष हो जाएगा क्योंकि उनका दुख हमारे कारण दीर हो जाएगा तो आप भारत के मिट्टी का काम करने वाले जो पुपार कारीगर हैं उनको रोजगार देने के लिए कम से कम एक घड़ा जरूर खरीदिये अपने घर में और उसी घड़े का पाने कीजिए तो यह चार मियम मैंने आपके आईरुवेग के आपको कहे और तीन छोटी बातें और आईरुवेग की कहता हूँ जो इतनी ही महत्तुकी हैं आईरुवेग में कहा गया जीवन भर बात को संतुलित रखना है तो शुद्ध तेल खाईए जीवन बर पित्त को संतुलित रखना है तो देशी गाय का भी खाइए और जीवन बर कफ को संतुलित रखना है तो चीनी छोड़ कर गुड़ खाइए जीवन वर बात संतुलित रखना है आपको तो शुद्ध तेल खाईए शुद्ध तेल का माने आप मान लीजे नारियल का तेल खाते हैं आप मान लीजे शेंडारे का तेल खाते हैं तो बाजार से जो डबबंद तेल आता है ये शुद्ध नहीं है बाजार में जो तेल मिलता है वो रिफाइंड तेल है और डबल रिफाइंड तेल है रिफाइंड तेल और डबल रिफाइंड तेल शुद नहीं होता क्योंकि तेल का रिफाइंड करने के लिए उसमें तेई तरह केमिकल्स मिलाने पड़ते और वो केमिकल तेल को अशुद कर देते तेल को रिफाइन और डबल रिफाइन करने का मतलब है तेल की सारी चिकनाई को निकाल लेना और मैं आपको एक विग्यान की रहसे वाली बात बताना चाहता हूँ तेल की चिकनाई में ही सारा प्रोटीन होता है और जब refine किया जाता है तेल को तो सारा protein निकाल लिया जाता है और protein निकलने के बाद वो तेल पानी से भी ज़्यादा खराब होता है इसलिए मत खाईए उस तेल चिकनाई वाले तेल की ही आपको जरूरत है खाने के लिए तो आप बोलेंगे हमारे तो doctors ने बोला है फैट जिसको हम कहते हैं एक तो अच्छा फैट होता है गुब फैट और एक तो बुरा फैट होता है बैड फैट जो अच्छा फैट है उसी को विज्यान की भाशा में HDL कहते हैं High Density Lipoprotein और जो खराब फैट है उसी को Low Density Lipoprotein कहते हैं LDL हमेशा कम रहना चाहिए HDL हमेशा ज़्यादा होना चाहिए तो HDL तो तेल की चिकनाई से ही आता है और HDL तो ज़्यादा होना ही चाहिए तब ही आप स्वस्थ रह पाएंगे आपके शरीर में जितने भी जॉइंस है न इनको mobility के लिए ऑईल की जरूरत पड़ती है और वो ओयल आपको घुड फैट के द्वारा ही मिलेगा इसलिए चिकनाई वाला ही तेल खाईए बिल्कुल मत गवराइए बिल्कुल मत डरिये आप भारत में सेकनों वेग्यानिकों ने अभी ये रिसर्च किया है कि जो लोग शुद्ध तेल खाते हैं उनको arthritis कभी होता नहीं जो लोग शुद्ध तेल खाते हैं उनको heart attack कभी आता नहीं जो शुद्ध तेल खाते हैं वो हमेशा स्वस्त रहते हैं और जो refine टेल खा रहे हैं, double refine, वो बीमार पड़ रही है और बाजार से जो refine टेल आप लाते हैं, इसमें एक मिलावट आती है, क्योंकि भारत सरकार ने सभी खाद्ज तेलों में पामोलीन टेल मिलाने की इजादत दे रखिये हैं, और पामोलीन टेल कभी भी शरीर को digest नहीं हो से जादा नहीं होता इसलिए पामोलीं टेल डाइजेस्ट नहीं हो पाता और सबी दबाबंद टेलों में पामोलीं टेल मिला हुआ है इसलिए गंटी से भी डबाबंद तेल मत लाइए अपने घर में भी गावों में चलती हैं उन मशीनों में शेंग डाना देकर नारियल देकर सरसों देकर आप अपना तेल शुद्ध निकल भाईए उसी तेल को खाईए जीवन भर बात आपका संतुलित रहेगा बीमारी बात की नहीं आएगी और बिल्कुल मत घबराईए आपको हर्टेक होने वाला नहीं हर्टेक होता है डालडा खाने से हर्टेक होता है फामोलीन तेल खाने से क्योंकि ये डालडा और फामोलीन तेल का जो फैट है ये कभी भी बॉड़ी को डाइजेस्ट नहीं हो सकता और इसी के कारण लो डेंसिटी लिफो प्रोटीन बोडी में बढ़ता है और वो हर्केटेक का कारण बनता है शुद्ध तेल खाने से कभी हर्केटेक नहीं आता इस बात को हमेशा याद रखें दूसरी बात आयर वेज की याद रखें कि पित्ध का कभी कोई रोग ना आये इसके लिए शुद्ध गाय का घी खाये शुद्ध गाय के घी का माने गाय का दूद लीजिए दूद को दही जमाईए दही बनाने के बाद उसमें वो रही चलाईए उसका छाच बनेगा ताक बनेगा फिर मक्खन मिकलेगा उस मक्खन को गरम करिये तब भी बनेगा तूप जिसको आप कहते हैं वही खाये जीवन तो पित्ध नहीं बिगड़ेगा कभी दिगड़े और कफ ना बिगड़े आपके जीवन में इसके लिए चीनी खाना छोड़ दीजे शुगर मत खाये साखर दुनिया का सबसे खतरनाग जहर है जिसको आप खा रहें इसकी जबह गोड़ खाये गोड़ और आप तो सब गोवाबासी महराश्र के नजदीक रहने वाले लोग हैं गोड़ से भी अच्छी एक चीज बनती है काटवी खाये काटवी को पूरे भारत में काटवी बनाने वाले महराश्र में ही लोग हैं सबसे अद्बुत चीज है चीनी को निकाल बाहर करिए अपने रसोई मैंसे वैसे भी पचास रुपई किलो हो गई है दिमाग खराब हो रहा सब्सक्राइब कि इसको निकालिये है काटवी ले आए गोड़ ले आए और गुड़ जब लाएँ खरीट कर तो देखकर लाइए गाज्यादा फ़एथ ज्यादा पीलावल मत लाइए भड़ा काला केला फ़ोड़ा केहरे लान रंग का गुड़ लाइए वो शुद्ध गुड़ वही है और कोलापुर में भरपूर बनता है सतारा संगली में भरपूर बनता है यहां अपने गोवा में भी काफी बनता है जहां जांग उसका शेती होता है तो गोड़ खाईए चीनी बन करिए कफ ठीक रहेगा देशी भवन्त सुखने की बात सब्के सिद्ध होती रहेगी एक आखरी माहिती और देनी है आपको स्वस्त रहने के लिए और वो माहिती यह है हमारे आयुरवेद में यह कहा गया है कि यह जो मीट हम खाते है न यह शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक है मीट खाना बहुत आवश्य लेकिन कौन सा मीट खाएं? अभी तो बाजार में एक मीट आता है जिसको आयोधीन युगत मीट कहते हैं, यह सबसे खतरनाक मीट है, यह मत खाएं. फिर कौन सा मीट खाएं? वो हमारे घरों में पहले एक मीट आता था, जो बहुत जादा क्यूबिक फॉर्म का होता था, बेले जैसा क्यूब आता था, वो मीट अच्छा है, वो खाईए, एक काला मीट आता है, ब्लैक सॉल्ट वो खाईए, एक सेंदव लवन आता है, सेंदव मीट वो खाईए, यह आय प्राइवडीन युक्त मीट में भारत सरकार के खिलाफ मुकदमा चल रहा है। और मेरे जैसे बहुत सारे देश के स्वास्तोर चिकित्सा में काम करने वाले लोग वो मुकदमा लड़ गया हैं सरकार के खिलाफ। पहले यह मुकदमा शुरू हुया था मुझे कोर्ट में और वहां सरकार हार गई और हम लोग जीत गए अब यह मुकदमा चला गया है सुप्रीम कोर्ट में और वहां भी हम जीतेंगे सरकार हारने वाली है। मीट में आयोडीन मिलाने के नाम पर एक दो केमीकल डाले जाते हैं एक केमीकल का नाम है पोटेशियम आयोडेट और दूसरे केमीकल का नाम है अल्यूमिनियम सिलीकेड ये दोनों ही केमीकल जहर हैं पुटेशियम आयोडेट अगर मीट में मिला दिया और बार बार आप वो मीट खा रहे हैं तो आपके शरीड में जरूरत से ज़्यादा आयोडीन हो जाएगी और जरूरत से ज़्यादा आयोडीन बहुत खतरनाक होती है और अलुमिनियम सिलीकेट जो मीट में मिलाया जा रहा है ये किसी भी व्यक्ति को नपुनसक बना सकता है ब्लेट प्रेशर बढ़ा सकता है कॉलिस्टोल और ट्राइगलिस्टराइट को गर्बल करने के लिए अलुमिनियम सिलीकेट सबसे बड़ा जिम्मेदार केमिकल है तो आप कहेंगे तिर टीवी में ये जाहिरात क्यों आता है ये जाहिरात आपको लूटने के लिए और मूर्ख बनाने के लिए आता आयोडीन युक्त मीत खाएए परिनाम क्या होता है 25 पैसे किलो वाला मीत आप 12 रुपई किलो में खाना शुरू कर देते हैं बिना ये पूछे हुए कि आयोडीन युक्त मीत 12 रुपई किलो क्यों होना चाहिए मीत भारत में एक ऐसी वस्तू है जो बनाने में कोई भी खर्च नहीं लगता मीत बनता है दरिया के पानी से और सूरज के प्रकाश से दरिया का पानी फोकट में है सूरी का प्रकाश फोकट में है दरिया के पानी पे सूरी का प्रकाश गिरता है पानी वाश्पु बनके उड़ जाता है मीत नीचे रह जाता है वो मीट तो फोकट में तयार होता है 12 रुपई किलो क्यों बिइतना चाह encourages तो आप कहेंगे मीट बनाने वाले जो कारीगर हैं उनको महनत देने पड़ती है उनको 25-30 तैसे किलो का महनत आ नहीं मिलता है तो वो मीट पचास तैसे किलो में आपको मिलना चाहिए 12 रुपई किलो क्यों यह आयोडीन यह युक्त मीट करने के नाम पर आपसे पैसा लूटा जा रहा है और आपकी जेव काटी जा रहा है अब मैं आपको एक ऐसी माहिती देना चाहता हूँ आप हैरान हो जाएंगे दुनिया में बिना आयोडीन का कोई मीट ही नहीं होता और एक दूसरे केमिकल डाल रहे हैं अल्यूमिनियम सिलीके जो दुनिया के किसी भी देश में डालने की पर्मीशन नहीं है भारत में डाला जा रहा है और इस मीत को खागर जादा लोग बीमार पड़ रहे हैं तो आप बोलेंगे आयोडीन की कमी हो गई तो आयोडीन की कमी कभी भी नहीं हो सकती अगर आप रोज डाल खाते हैं तो आधा कटोरी दाल पका हुआ दाल तूर का दाल मूं का दाल उरत का दाल मसूर का दाल कोई भी दाल आप खा रहे हैं डेवी कभी आयोडीन की कमी हो नहीं सकती आपको और अगर आप भाजी पाला खा रहे हैं जिन्दगी में कभी आयोडीन की कमी नहीं हो सकते आयोडीन हमें जितना चाहिए उतना आधा कटोरी दाल में मिल जाता है बस परितनी दाल तो कोई भी खाता है भारत भारत सरकार को हमने एक जानकारी मागी है जिसको सरकार छे साल से दे नहीं रही है वो जानकारी ये है कि भारत में कितने लोगों को आयोडीन की कमी है ऐसे लोगों को हम जानना चाहतें देखना चाहतें छे साल से ये माहिती सरकार दे नहीं रही है क्योंकि किसी को इस देश मे आयोडीन की कमी नहीं है और आयोडीन की कमी के नाम पर एक बहुत बड़ा फ्रॉड और पाखंड इस देश में चल रहा है और नमत बेचने वाली कमपनिया इसका पूरा फाइदा ले रही है और हमारे पुढ़ारी उसमें से पैसे लूट के खा रहे हैं जो मीट पचास पैसे से ऑकिलो होना चाहिए था उसको 12 रुपई किलो बिकवा रहे हैं कि मैं आपको एक आखरी बात कहना चाहता हूं मीट के बारे में सबसे गहरी बात हमारे आयुडेध में कही गई है कि मीट में जो माईक्रोल्यूर्यंस जो सूख्षुम पोशक तक तक तो है वो सबसे जादा सेधव मीट में है सेधव लवण में है उसके बाद दूसरे नमबर पर सबसे जादा सूख्षुम पोशक तक तक तो है तो वो काला नमक में है ब्लैक सॉल्ट में है और तीसरे नमबर पर वो क्यूबिक जो मीट आता है थले वाला उस में यहित सथा हुआ योटी न्यूक्त भीट इसमें माइक्रायोटींक्त सबसे कम हैं क्योंकि सरकार मीट के सारं माइक्राय। बदलने क्यों से आदरी одном कि मीट लाइए कला नमक लाई काला समाट काई है चीनी हटा दीजे, घर में से गोल खाईए, तेल शुद्ध कर दीजे, गाय का धी शुद्ध खाने लगिए, बस इतने मात्र से जिंदगी भर आपकी सुखी रहेंगे आप, बीमारी नहीं आएगी, रोग नहीं आएगा, और हर साल का साथ लाख कोटी रुपए बच जाएगा यही अभयान है हमारा भारत स्वाबिमान, लोगों को छोटी-छोटी माहिती देना, ताकि वो अपने जीवन को बदल सके, और बदल के अपने जीवन को जादा सुखी और जादा आनंद मही बना सके, यह अभयान का एक हिस्सा है, अभयान का दूसरा हिस्सा है, भारत देश भारत देश को सुखी बनाना भारत देश को स्वस्थ बनाना भारत देश को निरोगी बनाना आप बोलेंगे भारत देश को क्या बीमारिया है भारत देश को तो इतनी बीमारिया है जितनी हमें भी नहीं हमारे शरीर की बीमारिया सर्दी खासी जुकाम बुखार से लेकर कैंस तक की अगर सूची बनाएं तो कुल मिलाकर 140 या 148 बीमारियां हैं लेकिन देश की बीमारियों की सूची एक बार मैंने बनाई तो वो बंती ही रहती है वो कभी खतम ही नहीं होती गरीबी है बेरोजगारी है भुक्मरी है असिक्षा है प्रश्टाचार है बाई और भारत की बीमारियों में बहुत गंबीरता के साथ हमने ये जानने की कोशिश की कि सबसे खराब बीमारी कौन है तो वो पता चला गरीबी है इस गरीबी के कारण बेरोजगारी है इस बेरोजगारी के कारण भारत के लोगों को आत्मत्या करनी पड़ती है और भेंकर दर करक्षक्ड्य हैं हमारी सरकार के 84 कोटी लोगों को एक दिन में खर्च करने के लिए 10 रूपय नहीं मिल पाते 50 कोटी लोगों को एक दिन में खर्च करने के लिए 10 रुपय नहीं मिल पाते 25 कोटी लोगों को एक दिन में खर्च करने के लिए 5 रुपय नहीं मिल पाते 15 कोटी लोगों को खर्च करने के लिए एक दिन में 1 रुपया नहीं मिल पाता और दस कोटी लोगों को खर्च करने के लिए एक इनमें पचास पैसा भी नहीं रही पाता इतनी गरीबी भारत में और इस गरीबी के बाद बेरोजगारी भी है बेरोजगारी है हमारी सरकार कहती है कि 18 वर्ष की उम्र से लेकर साथ वर्ष की उम्र तक 64 कोटी लोग इस देश में रहते हैं इनमें से 3 कोटी 50 लाग लोगों को पर्मानेंट नौकरी है बाती के पास कोई रोजगार की पर्मानेंट जवस्था नहीं है जो 3 कोटी 50 लाग लोगों को पर्मानेंट नौकरी है रोजगार है वो सेना में काम करते हैं बैंकों में काम करते हैं वीमा कंपनियों में काम करते हैं भारत के पब्लिक सेक्टर में काम करते हैं गवर्मेंट के ओफिसेज में काम करते हैं सेंट्वल गवर्मेंट में काम करत हैं सब उपर से नीच्चे तक तीन कोटी पचास लाख लोग है और बाकी के साथ कोटी पचास लाख लोगों को रोज्जोगार और कामुंद की जरुरत के हसाब से मिल रही पाता ह tread मादक सी बहुत के रहते किसी को एक वरष में 3 महिने काम मिलता है किसी को एक वर्ष में 4 महिने काम मिलता है किसी को एक वर्ष में 6 महिने काम मिलता है ऐसे साथ को इप 50 सानफ में 156 है Mit perpet 20 बुरा-लाख்त मते हैं इतना बुरा होश का विकास की बात करे हमारे देश में तो unjust सब्सक्राइब के 63 साल हो गए हैं अभी तक 3,50,000 गाउं में पीने का पानी नहीं है कि 50 प्रतिशत गाउं में पीने का शुद्ध पानी नहीं कि करीब पॉने चार लाख गाउं में चलने को सड़क नहीं चार लाख से जादा गाउं में हॉस्पिटर नहीं है डॉक्तर नहीं है कोई चिकित्सा केईर नहीं भारत में 115 कोटी की लोग संख्या में लगबग साथ कोटी लोग ऐसे हैं जिनकी कोई सिक्षा अभी तक नहीं हो पाई आजदी के प्रेशक्षाल के उन्होंने 20 सूत्री कार प्रेक्रम अपनाया और उसका पहला सूत्र था गरीबी हटाओ श्रीमती गांदी 14 साल काम करती नहीं गरीबी नहीं हट पाई श्री राजीव गांदी आये उन्होंने 5 साल काम किया तब भी गरीबी नहीं हट पाई उसके बाद बीपी सिंग चंदर शेकर नरसिमा रहो आए साथ वर्षों तक ये काम करते रहे गरीबी इनसे भी नहीं हटी उसके बाद देवे गौडा, इंद्रकुमार, गुज्राल आए फिर श्रीय अतल गहनी वाज़ते ही आए और अब डॉक्टर मनमहन से इतने प्रधान मंत्रियों प्रधाने गरीबी हटाने के लिए राब दिन महनत किया है लेकिन गरीबी है कि हर साल बढ़ती ही जा रही है कम नहीं हो पा रहे लाखों कोटी रुपए का हर साल बजट बनता है हम केमरे सरकार को टैक्स देते हैं हम राज्य सरकारों को टैक्स देते हैं कुल मिलाकर एक वर्ष में 64 तरह के टैक्स हम देते हैं, टैक्स के द्वारा हर साल 20 लाग कोटी रुपए हम सरकारों को दे देते हैं, और वे 20 लाग कोटी रुपए सरकारे खर्च करती हैं, और फिर भी करीबी नहीं मिचती हैं। एक दिन मैंने हिसाब निकाला था कि भारत की जो पंचवारशिक योजनाओं में 110 लाग कोटी रुपए खर्च हुआ है, अगर ये पंचवारशिक योजनाओं में खर्च नहीं किया जाता और 110 लाग कोटी रुपए सीधे गरीबों को बांट दिया जाता, तो हर गरीब इस द करको देते हैं पैक्स सीधे सरकार ना देके घरीबं में बाटना हम शुरू करें तो पांच साल में भारत का हर गरीब कोति पति हो जाता आगा मात्र पाश पर से इसका मतलब बहुत सीधा है गरीवी नहीं हटने का सबसे बड़ा कारण हमारी सरकार हे और हमारा तंत्र यह गरीभी बड़ी नहीं देता यह गरीभी को फटने कर दिया उन्होंने एक दिन लोग समा में कहा कि भारत के गरीब लोगों के विकास कारी के लिए जब मैं एक रुपया दिल्ली से भेजता हूं तो गरीब आदमी तक 15 पैसा ही पहुंच पाता है 83 पैसा बीच में ही लूट जाता है तो श्री राजीव गांधी को संसत में जो खासदार लोग होते हैं उन्होंने पूछा यह 84 पैसा कौन लूट लेता है तो श्री राजीव गांधीने का हम लूट लेते तो खासदारों ने पूछा हम की परिभाशा दीजिए हम मने कौन तो राजीव गांदी ने का सबसे ज़्यादा लूटते हैं पुढ़ारी मने मेता फिर लूटते हैं अधिकारी मने ओफिसर्स और फिर लूटते हैं करमचारी तो उढ़ारी, अधिकारी और करमचारी तीनों मेंकर 85 टक्का लूट लेते हैं इसलिए गरीबी नहीं मिख पाते और अब शरीराजीव गांदी के बेटे राहुल गांदी ने लोगसमा में अभी हंगामा किया थोड़े दिन पहले राहुल गांदी ने कहा कि मेरे पिताजी के जमाने में एक रुपए में से 15 पैसा गरीबों तक पहुंचता था अब मेरे जमाने में तो एक रुपए में से 8 पैसा ही गरीबों तक पहुंच पाता है 92 पैसा लूट जाता है मने ब्रष्टाचार और बढ़ गया है कम नहीं हुआ है हमारे पुढ़ारी हमारे अधिकारी और हमारे कर्मचारी कैसे लूट रहे हैं इस देश को एक उधारन देता हूँ जो आपको तुरन ध्यान आएगा हमारे देश में एक उधारी है उसका नाम है मधू कोड़ा वो जारखंड में दो साल मुक्यमंत्री हुआ और भारत में ऐसा मुक्यमंत्री धूतो ना भविश्यती कभी हुआने और होने की संभावना ने क्यों वो अपक्ष मुक्यमंत्री हो गया निर्दली ये था मुक्हिमंत्री हो गया और उसकी फार्टी में वो अकेला MLay था और मुक्हिमंत्री हो गया अकेला MLay, एक सिंगल MLay मुक्हिमंत्री हो गया, कैसे हो गया? उसको दो राजटी फक्षोने समर्थन दिया कॉंग्रेस पार्टी और लालू यादव का जिंता दल दोनों ने दे दिया समर्थन मदू पोड़ा हो दिया मुक्यमंत्री मुक्यमंत्री होने के बाद उसने दो साल फूप जमकर लूटा जारखंड का खजाना और दो साल में उसने पांच हजार छेसो कोटी रुपए लूट कोड़ा ने पांच हजार छेसो कोड़ी रुपए जारखंड के खजाने से लूट कर स्विस बैंकों में जमा करा दिया स्विस बैंकों में उसके 22 खाते मिले हैं 22 एकाउंट्स हैं मधू कोड़ा के स्विस बैंक अब आप जड़ा थोड़ी देर चिंतन करिए चिंतन ये करिए कि एक मुख्यमंत्री सबसे गरीब राज्य जारखंड में दो साल में पांच हजार छेसो कोटी लूट सकता है तो एक मुख्यमंत्री सबसे अमीर राज्य में दस साल तक अगर रह जाये तो कितना लूट सकता है आपको मालूम है गोवा में ऐसे कई मुख्यमंत्री रह चुके हैं तो दस साल है के अंदाज लगा ली जे कितना लूटा हो और गौवा का क्या गौवा के परोजी महराश्च्थ में कई मुख्यमंत्रिय ऐसे रहे जो 12-12 साल रहे तेरे तेरे साल रहे उन्होंने कितना लूटा हो गांद़ा लगा लिए और पंजाब, हर्याना, उत्तर प्रदेश, मद्यप्रदेश, वहां दद्द साल मुख्यमंत्री रहे, ऐसे कई नेता हैं, उन्होंने कितना लूटा होगा अंधाजा लगा लिएकर, और इन मुख्यमंत्रियों को, या मुख्यमंत्रियों जैसे तमाम मंत्रियों को, हम अपनी आँखों से देखते हैं, कि 20 साल, 25 साल पहले जिनके घर में तूती साइक्ल नहीं होती, वो रातों रात, हजारों कुरेर रुपई की संपत्ति के मालिक हो जाते हैं। कहां से आता है ये पैसा? लूट कर आता है, प्रश्टाचार करके आता है। और ये लूट और भ्रष्टाचार का पैसा जो मदू कोड़ा जैसे मेताओं के पास है, मदू कोड़ा कोई एक नाम नहीं है, ऐसे भ्रष्ट मेताओं की संच्या इस देश में असी हजार है, मदू कोड़ा एक नाम है. और इन असी हजार भ्रष्टाचारी मेताओं ने पिछले 63 वर्षों में लाखों कोड़ी रुपए लूट लिया है, इनके नीचे अधिकारी हैं, वो भी लूट रहें, उत्तर प्रदेश नाम का एक राज्य है, वहाँ पर एक अधिकारी अभी पकड़ा गया, भ्रष्टाचा और चीफ सेक्रेटरी के पक से रिटायर हुआ, थोड़े दिन के बाद उसके यहां रेड हुआ, CBI का, तो उसके घर में से 480 कोटी रुपए की संपत्ती मिले, और एक एक हजार के नोटों की गड़ियां, ट्रक में भर भर के, इंकम टेक्स वाले उसके घर से ले गए, वो टेलिवीजन पे हमने देखा, और इंकम टेक्स वालों ने कहा, कि उन एक हजार के नोटों की गड़ियों को मशीनों से 15 दिन में उन्होंने गिन पाया, और मजू कोड़ा जैसा ये अखंड प्रताप सिंग जब निकला, CBI की गिरुफ्ट के अंदर आया, तो इसको पूछा गया, कि तुमारी सेलरी 77 लाख रुपए होती है, जब से तुमने नौकरी शुरू की और आखरी दिन तक टेक्स को निकालने के बाद, तुमारे घर से 480 कोटी रुपए कहां से आया, तो अखंड प्रताप सिंग ने एक बहुत इंप्रेस्टिन बात कही, वो आप सब सुनिये ज्यान से, उसने कहा, कि मैं उत्तर प्रदेश में कलेक्टर रहा, कलेक्टर आप तुमस्ते दिया, कई कई इस्थानों पे कलेक्टर रहा, तो हर एक मुख्यमंत्री ने मुझे टार्गेट फिक्स किया हुआ था, कि एक हफ़ते में इतना लूट कर देना है, और अगर मैं लूट कर नह दो, तो मुख्यमंत्री मुझे लात मार के निकाल देगा, तो मैं मुख्यमंत्रियों का टार्गेट पूरा करने के लिए पैसे लूटता था, कोई मुख्यमंत्री कहता था, हफ़ते में 10 कोटी रुपए लूटो, कोई मुख्यमंत्री कहता था, 15 कोटी लूटो, कोई कहता का 20 कोटी लूटो मैं सम्हुन मंत्रियों का पालन करता था आदेश का और लूट कर जो पैसा आता था उसमें से थोड़ा में रख लेता था और थोड़ा मुख्यमंत्री को देता था तो मैं जितना रखता था यही पैसा चार सो अस्ती कोटी रुपए हो गया और अखंड प्रताप सिंग ने एक बात कही कि अगर मैं नहीं लूटता और इमांदारी से नौकरी करता तो मुक्यमंत्री मुझे सस्पंड करता टर्मिनेट करता इसलिए मैंने लूटना जरूरी समझा और उसने एक बात कही कि मेरे जैसा कोई भी कलेक्टर इमांदारी से नौकरी कर नहीं सकता लूटना उसको जरूरी है क्योंकि मुक्यमंत्रियों को पैसा बहुत जरूरी है और मुक्यमंत्रियों को पैसा नहीं मिले तो वो हमारे जैसे कलेक्टरों को ट्रांस्फर करते रहते हैं और ऐसी जगह पटक देते हैं जहां जिन्दगी हमारी नरफ हो जाते हैं तो वो कहता है कि इस पॉलिटीकल सिस्टम में बिना लूटे किसी का काम नहीं चल सकता यह अधिकारियों का हाल है और भी नीचे के जो करमचारी है उनका हाल तो आप सभी जानते हैं तलाटी से लेकर मने तैसीलदार से लेकर या उसके भी नीचे के नायब तैसीलदार या उसके भी नीचे के बीडियों से लेकर और सभी करमचारी बिना रिश्वत बिना घूस के एक छोटा सा काम भी नहीं करते आपके घर में किसी बच्चे का जन्म हुआ हो और जन्म प्रमान पत्र आपको लेना हो तो बिना घूस के नहीं मिलता बिना रिश्वत के नहीं मिलता गर में किसी की मृत्यू हो जाए और मृत्यू प्रमान पत्र लेना हो बिना रिश्वत और बिना घूस के नहीं मिलता तो नीचे से लेकर उपर तक घूस खोरी लूट खोरी मची हुई है और यही गरीबी का सबसे बड़ा कारण है और शिरी राजीव गांदी के फॉर्मूले में से मैं आपको अगर बात करूँ वो यह कहते थे कि हर गरीब आदमी को जो हम पैसा बेजते हैं उसका 85 प्रतिशक लुटता है तो केंद्र सरकार का पैसा राज्य सरकार का पैसा नगरपाली का ग्राम पंचायत और जिला सरकार का पैसा सभी इस तर पर हमने कैलिकुलेट क कि आतो पता चला एक बंश में इस देश में सब्त्रह लाख पोटी रुपए लुट जाता है और यह लूटा हुआ धन विदेशी बैंकों में जमा हो जाता है और हमारे पुडारी अधिकारी और करमचारी विदेशी बैंकों में खाते खोल कर बैठे हुए हैं सुर्जेल्य की बैंकों का एक एसोसियेशन है उसका नाम है स्विस बैंकर्स एसोसियेशन उनकी माहिती के अंसार भारत के घूसखोर पुढारी और अधिकारियों का स्विस बैंकों में 72 लाख कोटी रुपए चमा है यह गोवा के परोस में एक महाराश राज्य है अपना महाराश राज्य में पुणे नाम का नगर है इस पुणे नगर में एक स्विस बैंक का एजेंट पकड़ा गया था थोड़े दिन पहले उसका नाम है हसन अली शायल आपने नाम तुना हो वह स्विस बैंक का एजेंट है तो उसकी संपत्ती का अंदाजा लगाया गया तो हसन अली को पूछा गया कि आपके घर में कौन सा बिजनिस होता है 72,000 कोटी की संपत्ती है तो उसने का मेरी जो चाय की दुकान भी नहीं है कि मैंने कोई बिजनिस आज तक नहीं किया तो फिर पूछा गया उसको कि 72,000 कोटी कहां से आया तब उसने कहा कि भारत के जो पुडारी पैसे लूपते हैं उनके एकाउंस मेंटेन करने का काम मैं करता हूँ और बदले में मुझे जो कमीशन मिलता है वो कमीशन 72,000 कोटी का हो गया अब एजेंट के पास 72,000 कोटी है तो एजेंटों के जो सरगना हैं पुडारी ब्रश्ट उनके 22,000,000 कोटी होना तो बहुत सामन भी सुपाद है और यह 22,000,000 कोटी रुपए जिन स्विस बैंक रखे हुए हैं उन स्विस बैंकों का नियम है कि पैसा जमा करने वाले को वो बैंक वैयाज नहीं देते उल्यटा सर्विस चार्ज लेते दूसरा नियम है कि जो पैसे जमा करता है उसकी अगर रभ्चodar हो गई तो बैंक पूरे पैसे को हड़़प जाता है तीसरा नियम है कि रात में दो बजे भी आप जाओ स्विस बैंक का दरवाजा खुला रहता है रात में भी पैसे जमा होते हैं और चौधा नियम है कि वो पैसा जमा करने वाले से कभी पूछते नहीं कि पैसा लाया कहां से आप और स्विस बैंकों में यह ऐसे जमा है ऐसे दुनिया में सच में आपकों किपर और सारे खाते भाहरत में काम करने वाली एक शंठाझ है वह अंतर राश्थियर संथ्ता है उसका नामे Transparency International और एक दूसरी संस्था है उसका नामे Tax Justice Network ये दोनों संस्थाएं Black Money पर अभ्यास करने वाली दुनिया की सबसे बड़ी दो संस्थाएं है इन दोनों संस्थाओं का कहना है कि स्विस बैंकों में तो भारत का बहस्तर लाग कोटी है अधर देन स्विस बैंक्स भारत का 258 लाख कोटी रुपए और भी जमान जो स्विस बैंकों के अत्रिक है और ये सारा धन पिछले 63 साल में घूद खोरी करके विश्वत खोरी के मात्यम से लूट कर विदेशों में ले जाया गया है मुझे बहुत बुद हैं इस बात को कहते हुए कि अंग्रेज आये थे और उन्होंने भारत को लूटा था दाइस साल में अंग्रेजों ने 300 लाख कोटी रुपए लूटा था इस देश में अब आज़ादी के बाद ये काले अंग्रेज पैदा हो गए इन्होंने 300 साल में 258 लाख कोटी रुपए लूट लिया इस देश में से और ये लूट अगर ऐसे ही चलेगी और ऐसे ही ब्रश्का चार बढ़ेगा तो थोड़े दिन के बाद तो गरीबी आपको भी आ जाएगी अभी तो 84 कोटी गरीब है थोड़े दिन में 100 कोटी हो जाएंगे फिर 115 कोटी हो जाएंगे अमीर सिर्फ पुढारी रहेंगे अधि करना पड़ेगा इस लूट खोरी को बंद कराना पड़ेगा और इस ब्रश्टाचार और लूट खोरी को बंद कराने के लिए ही भारत स्वाविमान अभियान ने जन्म लिया है और भारत स्वाविमान अभियान ने संकल्प लिया है कि भारत के पुढारी अधिकारी और करम ऐसकर आपके मन में एक सवाल आएका क्या न वापस आएका है हई यह न वापस आएका कैसे आएका धन जैसे गया था वैसे ही वापसisa जाने का रास्ता आगर है तो वापस आने का भी रास्ता वी इंट दुर पूछेंगे वो क्या है दुण McCarthy के बैंकों में ये धन जमा है वो पुढ़ारियों की व्यक्तिकत संपत्ति के रूप में जमा है निजी संपत्ति के रूप में जमा है अधिकारियों की व्यक्तिकत और निजी संपत्ति के रूप में ये धन जमा है अगर इस धन को राश्ट्र की संपत्ति गोशित करा दिया में वापस आजाएगा इसको कोई बैंक दुनिया में जमा नहीं रख सकता है जिन बैंकों में यह पैसा जमा है उन बैंकों में कानून है कानून यह कहता है कि जब तक कोई धन व्यक्तिकत संपत्ति है निजी संपत्ति है वो दुनिया के किसी भी बैंक में जमा हो सकती है लेक ऐगर किसी देश की एपेक्स को तो मने सरवोच अदालत या उस देश की सरवोच शंस्था उसंपति को इसा दम को राश्री की संपत्ति को si कर दे तो कोई भी नहीं सकते वह वापस करेंगे क्योंकि राश्री की संपति राश्री की बैनक में ही जमा हो सकती पारत की अगर Они हमने अभारत स्वाविमान की तरफ से एक संकल्प लिया है कि 258 लाद कोटी रुपए जो ब्लैक मनी का विदेशी बैंकों में हैं इस धन को भारत की राश्ट्रिय संपत्ती गोशित कराया जाए आप बोलेंगे कौन करेगा ये काम ये काम या तो सुप्रीम कोट कर सकता है या हमारी संसत कर सकती है सुप्रीम कोट के पास ये ताकत है कि वो किसी भी दन को राश्ट्र की संपत्ती गोशित कर सकता और एक बार सुप्रीम कोट ने ऐसा किया है आपको मैं पुराना एक सच्ची कहानी सुना कर नसिमा राव इस देश में प्रदानमंत्री बने उस समय एक यूरिया गोटाला हुआ था यूरिया गोटाले में 133 कोटी रुपई का पेमेंट किया गया और यूरिया भारत में नहीं आया सुप्रीम कोट ने इस मामले में सग्यान लेते हुए मुकत्मा धाकिल किया और सुप्रीम कोट ने जाच करा ही कि 133 कोटी रुपई कहां गया तो पता चला वो पैसा नर्सिम्मा राओ के बेटे के खाते में जमा हो गया स्विस बेंक में। सुप्रीम कोट में आदेश दिया कि यह 133 कोटी रुपए भारत की राश्विय संबत्ती है लेहादा यह पैसा भारत में वापस लाया जाए। सुप्रीम कोट के इस आदेश के साथ दिन के अंदर स्विस बेंकों ने 133 कोटी रुपए हमें वापस किया था और वो पैसा सुप्रीम कोट में आके जमा हुआ और नर्सिम्मा राओ के बेटे को सुप्रीम कोट ने जेरी भेज दिया था तो हमारा यह मालना है कि अगर यूर तो इसी उम्मीद में हमने भारत के सर्वोच नियाले में सुप्रीम कोट में एक मुकदमा दाखिल कराया है और उस मुकदमे में एक मात्र अपील हम कर रहे हैं और वो अपील है कि 258 लाख कोटी रुपए जो विदेशी बैंकों में हैं उसको राश्त्री ये संपत्ति सुप्रीम कोट को कि किस पुढ़ारी का कितना पैसा किस वेंक में जमा अब सरकार की हालत बोड़ी खराब है वो किसका नाम ले और किसका ना ले क्योंकि जिनके पैसे हैं वही सरकार चला रहे हैं तो सरकार ने भी सुप्रीम कोर्ट को ये बोला है कि थोड़े दिन में हम माहिती देंगे और सरकार ने 70 देशों में अधिकारी भेजे हैं जो इस पैसे की माहिती इकठी कर रहे हैं थोड़े दिन में शायद सरकार ये माहिती देगी तो बहुत अच्छा है नहीं देगी तो हम सुप्रीम कोर्ट में ये अपील करेंगे कि जिनका भी पैसा है वो रहने दो उसको राष्ट की संपत्ति गोशित कर दो अगर सरकार नहीं बताती और सुप्रीम कोर्ट एक्स पार्टी जेज्मेंट कर सकता है और अगर वो पैसा राष्ट की संपत्ति हुआ तो 258 लाग कोटी रुपए वापस आ जाएगा ये एक रास्ता है पैसा वापस लाने का दूसरा रास्ता है भारत की संसद में एक प्रस्ताव पारिफ किया जाए और वो प्रस्ताव ये कहेगा कि 15-10-1947 के बाद जितना भी धन भारत से लूटा गया वो भारत की राष्टी ये संपत्ति है और संसद में ये प्रस्ताव पास कराने के लिए एक खासदार चाहिए एक खासदार इस प्रस्ताव को रखेगा बागी सब खासदारों को इस पर बहस करनी पड़ेगी बहस जब होगी तो टेलिवीजन चेनल प विरोद कर रहा है जो विरोद करेगा बेइमान नंबर एक वही है खाते उसी के है पता चल जाएगा सारे देश को कई नेता मुझे मिलते हैं आजकल दिल्ली में वो कहते राजी भाई अगर आपने ये प्रस्ताव रखवाया संसद में तो दर के मारे बहुत सारे खासदार विरोद ही नहीं करेंगे क्योंकि पूल खुल जाएगी उनकी तो मैं गता हूँ बहुत अच्छा है दर के मारे वो विरोद नहीं करेंगे प्रस्ताव पास हो जाएगा कानून बन जाएगा 258 लाग कोटी वापस आ जाएगा अपने तो दोनों हाथ में लड़्टू है यह दूतरा रास्ता अब बहुत लोग हमें यह भी डराते हैं कि क्या मालूम एक खासदार भी ना मिले तो प्रस्ताव रखने वाला एक भी ना मिले सारे वेहिवान हो गए हो तो क्या करेंगे तब हमने एक तीसरा रास्ता निकाला है कि सन 2014 में भारत में लोगसभाके चुन प्रस्ताव हो रहे हैं परमपुजली स्वामी रामदेव जी ने कहा है कि लोगसभाके 2014 के चुनाओं में वो एक एक जगे जाएंगे और लोगों से भीख मांगेंगे कि हमें एक खासदार चुनकर दो संसत के लिए जो यह प्रस्ताव पारित कराए और हो सकता है लोग 543 ख सन्यासी जैसे व्यक्ति थे सन्यासी तो नहीं थे लेकिन सन्यासी जैसे व्यक्ति थे उनका नाम था परम सम्मानिय जैप्रकाश नारहें उन्होंने 1974 में ब्रश्ताचार के खिलाफ एक आंदोलन शुरू किया था और 1977 में देश के लोगों को उन्होंने अपील की थी कि संपानिय जैप्रकाश नारहें को अगर जैपी को 377 सांसद मिल सकते हैं तो परम पुझनिय स्वामी रामदेव जी को भी मिल सकते हैं क्योंकि उन्होंने कोई कम तेजस्विता नहीं है और उन्होंने कोई राष्ट का समर्पा कम नहीं है और लोग तो तयार बैठे हैं हम लोग भारत वाविवान की तरफ से 100% मतदान का जब अभियान चलाते थे ना तो हर गाओं में लोग हमें कहते थे कि आप हमें बोलते हैं 100% वोट करो हम करना चाहते हैं लेकिन कोई इमांदर आदमी तो हो जिसको हम वोट करें हमारे सामने सब्सक्राइब नागनाथ है दूसरा सापनाथ है दोनों ही डस्ते हैं हमको कोई इमांदार आदमी लेकर आओ हम सारे लोग वोट देने को तयार हैं तो इमांदारों की एक बड़ी टीम बनाकर इस देश की संसत में भेजनी है दो हजार चौदे में और उमीद है कि चार सो खासदार अपने जीत कराएंगे और अपन एक मिनट में कानून बनाएंगे दो सो अठावन लाग कोटी रुपए को रास्त की संपत्ती भोशित करने का और वो सारा पैसा वाफस आएगा ये पैसा तो आएगा और इस पैसे से दे हनारों रुपए खर्च करेंगे गाउं घाउalles में बहरत में 4 understood अग मैंहीं नों में का पैस हूती और चाहरा को में जहां पास पैस पैसा होती है वहां लाग काम शुरू किया जा सकता और खादी बनाने के काम में 15 खोटी लोगों को रोजगार दिया जा सकता है। तो यह जो 258 लाग कोटी रुपई आएगा इसमें 10 लाग कोटी रुपई खंच करके गाउं-गाउं में हम 100 उद्योग लगाना चाहते हैं। खादी का उत्योग लगाना चाहते हैं, भारत के लगबकurbaster घाइ से टीन लाख जाओं में गेहूं पैदा होता है, गेहूं का आटा बनाना चाहते हैं गाओं में और शेहरों में बिक्वानाय चाहते हैं गेहूं बिकता है 11 रुपई किलो, आटा बिधेंगा 26 रुपई किलो तो किसानों को कहना है कि यहूं मत पेचो आठा बेचो फिर भारत के करीब धाई से तीन लाग गाउं में सर्सों पैदा होती है शिंग आगा पैदा होता है नारियल पैदा होता है तो शिंग आड़े का तेल सर्सों का तेल नारियल का तेल यह सब गाउं गाउं में पैदा करक फिर भारत में करीब एक लाख गाउं में बटाटा पैदा होता है और एक लाख गाउं में टमाटर पैदा होता है बटाटा चिप्स गाउं गाउं बन सकता है टमाटर का सौस गाउं गाउं बन सकता है तमाटर दस रुपई किलो बिखता है तमाटर सॉस कम से कम दो सो रुपई किलो बिखता है बटाटा दस रुपई किलो बिखता है बटाटा चिप्स चार सो असी रुपई किलो बिखता है तो गाउं गाउं में बटाटा चिप्स बनाएंगे तमाटर सॉस बनाएंगे तील ला से ज़्यादा घाउं में आवला पैदा होता है 50 ужessa तोक काम मिले तो 2025 कोती नाघी को जिन्दगी वर्ण के कोज़गार गाउं गाउं में हम दे सकते हैं मात्र 10 लाख कोटी रुपए खर्च करते हैं और अपने पास 258 लाख कोटी है दस लाख कोटी खर्च करेंगे उद्योग गाउं गाउं में लगेंगे बेरोजगारी और गरीबी दोनों खतम हो जाएगी उसके बाद चार लाख कोटी रुपए अगर हम खर्च करें तो हर गाउं के शेत करी के शेत को पानी मिल जाएगा तालाव दनाने की घवस्ता हम गाउं गाउं में शुरु कराएंगे हर में आठ दस तालाब हो तो बारिश का सारा पानी तालाब में एकठा हो और सिचाई के लिए काम में आसके फिर इसी तरह से हर गाओं में चिफित्सा की व्यवस्था इसकूल कॉलेज की व्यवस्था सारी व्यवस्थाईं करने में 50 बाउं स्वावलंबी हो जाएंगे भातमा गांडी का यही सपना था कि भारत का हर गाओं स्वावलम्दी बने और स्वदेशी के दर्शन पर खड़ा हो वह काम करेंगे हम 50 लाक कोटी का खर्च करके और 50 लाक कोटी खर्च करेंगे 258 लाक कोटी में से तो भी 208 लाक कोटी तो फिर बचेगा उस बचे हुए पैसे को बैंक के फिक्स डिपॉजित में रखेंगे और एक साल में उसका ब्याज 20 लाट कोटी रुपए आएगा अब हर साल 20 लाट कोटी का ब्याज अगर देश को मिलेगा तो पूरे देश में टैक्स लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी हम सारे देश की अर्थ विवस्था को जीरो टैक्स कर सकेंगे टैक्स की जरूरत क्या जब हमारे पास 20 लाट कोटी की इंकम है साल की टैक्स लेना बंद कर देंगे इंकम टैक्स सबसे पहले बंद करेंगे Central Excise खतम करेंगे, Sales Tax खतम करेंगे, Road Tax खतम करेंगे, Tool Tax खतम करेंगे, Off-Troy खतम करेंगे, सारे Tax खतम करेंगे और Income Tax जैसे ही खतम होगा, तो एक बहुत बड़ी क्रांती होगी क्रांती क्या होगी, भारत में जितना Black Money है, वो रातो रात White Money हो जाएगा Income Tax खतम होने के तुरंट बाद, अभी हमारे देश में क्या होता है, Income Tax की चोरी करने के लिए लोग आमंदनी को छुपाते हैं, आप Income Tax लगाना बंद कर दो, कोई आमंदनी को छुपाएगा नहीं, सभी लोग इमानदारी से अपनी आमंदनी बताएंगे इसी तरह से Central Excise Tax की चोरी करने के लिए लोग उतपादन को छुपाते हैं आपको मालूम है, माइनिंग में कितना माल उतपादन होता है, लेकिन Central Excise की चोरी करने के लिए छुपाते हैं, वो ब्लैक में चला जाता है Central Excise हटा दो, उतपादन चुपाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और Central Sales Facts हटा दो, तो व्यापार को छुपाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और किसी को आमंदनी उतपादन और व्यापार चुपाना ना पड़े, तो बेहिमानी तो पूरे देश में से खतम हो जाएगी, सारे लोग आसानी से इमानदार हो जाएगे, तो फिर आप बोलेगे, देश को चलाने के लिए कोई और टैक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, हमने तो सारा कैलकुलेशन किया है, कि सुईस बैंकों से, दिजेशी बैंकों से जो पैसा आगया पूरा, तो कोई दूसरा टैक्स लगाना ही नहीं पड़ेगा, जिंदगी भर ये देश बिना टैक्स के चल सकेगा, जिंदगी भर, जरूरत ही नहीं, और सारे टैक्स अगर हम खतम कर पाए, तो महगाई खतम हो जाएगी, और महगाई कैसे खतम होगी, मैं सिंपुल कुछ कैलकुलेशन्स आपको बताता हू सारे टैक्स अगर हम खतम करें, तो पैट्रोल मिलेगा बारा रुपए लीजर, सारे टैक्स खतम करें, तो डीजल मिलेगा साथ रुपए असी पैसे लीजर, सारे टैक्स खतम करें, तो रसोई गैस का सिलिंडर मिलेगा चालीस रुपए का, सारे टैक्स अगर खतम करें, तो सीमेंट का 50 किलो का पैकेट मिलेगा 72 रुपई का सारे टैक्स खतम करें तो एक किलो लोहा मिलेगा 12 रुपई का सारे टैक्स खतम कर दें तो आप जो 10 लाख रुपई में घर बनाते हैं वो घर आपका 4 लाख रुपई में ही बन जाएगा 6 लाख रुपई बच जाएगा आप सब्सक्राइख करें किसी बच्चे की इंजिनरिंग की पढ़ई पर अभी पाचलाख खर्च आता है वह मीट आपको 25 पैसे किलो में मिल जाएगा सारे टैक्स कतम होने के बाद। आप बुलेंगे ये तो कोई सपना है, ये तो सपना ही है, चार साल के बाद ये हकीकत में बदलेगा, हर हकीकत एक दिन पहले तक सपना होती है और एक दिन बाद का सपना हकीकत में बदल जाता है अभी ये सपना है 2014 में ये हकीकत बनेगा अगर आप सब इस सपने को साकार करने में लग जाए तो ये सपना एक दिन जरूर हकीकत में बदलेगा और एक छोटी सी बात कहता हूं आप से आप सब पढ़े लिके समझदार लोग हैं हमने ये तैक कि आए कि 258 लाग कोटी विदेशों से वापस लाके देश का विकास करेंगे और बचे हुए पैसे को बैंक में जमा करके उसके ब्याद से देश को चलाएंगे एक और फैसला हमन सम्भव और ब्याद सहित लाएंगे इस पैसे के आप बोलेंगे वह कैसे संभव है अंग्रेजों से लूटा हुआ धन भारत लाना ऐसे संभव है कि अंग्रेजों ने बहुत सारा जो संपति हमारा लूट आ है वो अभी भी इंग्लेंड में रखा हुआ है आपको मालूम है हमारो कोहिनूर हीरा इंग्लेंड में है और कोहिनूर जैसे भारत के 4680 हीरे अबी तक इंग्लेंड में हैं मैं पिछले साल अगस्त में परंपुजनी स्वामी जी के साथ लंदन गया था स्वामी जी तो वहां से जंदी लोटाई में 18 दिन लंदन में रुका था और 18 दिन में मैंने एक ही काम किया था भारत से लूटी वही संपत्ति अंग्रेजों ने कहां कहां रखी हुई है उसके द जो नहीं है बीस हजार से जादा प्रमान हैं हमारे पास आपको सुनकर वड़ी खुशी होगी हमारे देश में महमूद गजनवी नाम का एक लुटेरा आया था जिसने सोमनात का मंदिल लूटा था सोमनात के मंदिल का दरवाजा पूरा सोने का था महमूद गजनवी उसको लूटकर गजनी ले गया था अंग्रेजों ने गजनी को लूटा था और वो सोने का दर्वाजा अब अंग्रेजों के म्यूजियम में रखा हुआ है उसका फोटोग्रैफ में निकाल के लाया वो दर्वाजा ही लाखों कोटी रुपई का है आज एक अंग्रेज आया था इस देश में उसका नाम था रॉबर्ट क्लाइब उसने कलकर्टा को लूटा था और लूटा हुआ धन सोने के सिक्क्ये चानी के सिक्ये हीरे जवारा रॉबर्ट क्लाइब लंदन जब ले गया था तो लंदन की पार्लिमेंट में उससे पूछा था कि तुम भारत से जो संपत्ती लाए वो कितनी है तो रॉबर्ट क्लाइब में उसका जवाब दिया था कि गिना तो नहीं है लेकिन भारत से जो संपत्ती में लाया संपत्ति अभी भी लंदन में पड़ी हुई है हमारे राजा महाराजाओं के खजानों से अंग्रेजों ने जो कुछ भी लूटा है वह इंगलेंड के मियूजियम में भरा पड़ा है और वो सारी लूटकी संपत्ति वापस लानी है इसके लिए क्या करणा है इसके लिए आंग्रेजों के खिलाख दालत में इंट्रनेशनल व Vatican cocaine में और उस मुकत्मे में प्रमाण प्रस्तुत करने हैं कि अंग्रेजों ने क्या-क्या लूटा है और ये प्रमाण अपने साथ मिलाकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाले वह सत्र देश कौन है अफ्रीका के देश लेटिन अमेरिका के देश साउथ इस्टेशिया के देश जिनको अंग्रेजों ने लूटा पिछले 500 साल उन सत्र देशों को हम 85 करेंगे और ये मुकदमा एक साथ लड़ वर्ड के रूप में लाएंगे और भारत के खजाने में अगर हमने इतना सोना जमा कर दिया 300 लाग कोटी का तो आपको मालूम है जिस देश के पास सोना जादा होता है उस देश की संपत्ती अपने आप बढ़ जाती है तो भारत की संपत्ती बढ़ेगी तो भारत के रुपय क का के एक डॉलर के बराबर हो जाएगा और जिस दिन एक रुपया एक डॉलर हो जाएगा तो भारत का जो निर्यात अभी दुनिया में हो रहा है पांच अरब डॉलर साल का ये निर्यात 200 अरब डॉलर साल का हो जाएगा मने निर्यात की 50 पट आमंदनी बढ़ जाएगी आय आयात का 50 पट खर्चा घट जाएगा आयात घटेगा दिर्यात बढ़ेगा दिर्यात की आमन्न नहीं बढ़ेगी आयात का खर्चा घटेगा तो ट्रेड सर्प्लस होगा और बुक्तान की इस्तिती हमारे पक्ष में होगी तो हम चीन और अमेरिका जैसे देश से भी बहुत सबसे उपर आ जाएगी और भारत फिर से विश्व गुरू बनेगा भूत काल में यह देश विश्व गुरू था भविश्य में भी इसको विश्व गुरू बनाना है इसका वर्तमान हमें सुधारना है इसी के लिए भारत स्वाविमान अभियान चला रहा है आप बोलेंग को बढ़ाते बढ़ाते काफी तेज हमने कर लिया है चार वर्ष सों में इस अभयान के 5 करोड penanne को भारत में 5 पाँच क्रोड member अगर किसीया तेज कोगाे तो 50 कोषब कोटी मेंबर हम बनाएंगे पचास कोटी मैंबर आसानी से बजाएंगे और जिस अभि्यान में 552 इमेंबर जुड़ आएंगे उस अभियान के खासदारों की 400 से जादा सीक्न है लोग सबांसे पक्की होगालिए बाइशा में और ओर में हमारे आमधार होंगे हैं और कोई भी कानून बनाना और पुरा ने कानून रिए बहुत आसान होगा रेजि के साथ हम एक करना चाहते हैं उन में से एक कानून है गोहत्या का कानून आपको मालूम है अंग्रेज जब आये तो नों ने गोहत्या शुरू की इस देश में और सन 1760 में पहला गाय को कतल करने का कतल खाना कलकत्ता में बनाया रॉबर्ट क्लाइब ने धीरे-धीरे वो गतल खाने बढ़ते गए और जब अंग्रेज भारत छो 가지 चोड़ करगए तो 3500 प्र साड़े के जानी के बार इस देश में 36,000 कतल क् Şimdi estal कॉने हैं और एक सान में चार कोटी गाय कट रही है और एक गाय के कटने का मतलब है 40 लाख रुपई का नुकसान देश को क्यों गाय जितना शेन देती है जितना मूत्र देती है उसकी कुल मिलाकर कीमत 20 लाख रुपई बैठती है गाय जो बच्छडी और बच्छडे को जनम देती है उनकी कीमत अंतराश्टी बजार में और 20 लाग होती है एक गाय 20 साल जिंदा रहे तो 40 लाग रुपई की आमंदनी देश को होती है वो गाय अगर कट जाए तो 15,000 की आमंदनी कसाई को होती है ये कसाईयों से गाय को कटवाना बंद कराना है और इसके लिए केल विस्पर पर कानून बनाना है अंग्रेजों के जमाने में गाय कटती थी अंग्रेजों के जाने के बाद गाय क्यूं कटनी चाहिए गाय बहुत कीमती है हमारे लिए और गाय के अलावा जो दूसरे जानवर कटते हैं वो भी कीलती है, मशी भी कीलती है, बैल भी कीलती है, क्योंकि ये देश की करशी व्यवस्था को मदद करते हैं, ये कानून हमें बदलना है, वो हत्या का कानून बदलना है, इसी तरह से हमारे देश में अंग्रेजों के जमा यह सब कानून अंग्रेजों के बनाये हुई हमारी सरकारों में एक भी कानून बदला नहीं है फिछले 63 सालों IPC जिसको आप इंडियन पीनल कोड कहते हैं वास्ता में वह आईरिश पीनल कोड है आयरलेंड को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया दस्वी शताती में और आयरलेंड को गुलाम रखने के लिए जो कानून उन्होंने लगाया आइरिश पीनल कोड उसी को भारत पर लगा दिया था अंग्रेजों में 1860 वह कानून अभी तक चल रहा है और उस कानून के चलते किसी को न्याय नहीं मिल पा रहा है भारत की अदालतों में तीन कोटी पचास लाग के स्पेंडिंग है और तीन कोटी पचास लाग के स्पेंडिंग है एक वादी और एक प्रतिवादी दोनों मिलाएं तो साथ कोटी लोग होते हैं और साथ कोटी परिवार न्याय की प्रतीक्षा कर रहे हैं लेकिन न्याय नहीं मिल रहा है क्योंकि अंग्रेजों के बनाए हुए कानून किसी को न्याय नहीं देते कानून कैसे हैं एक उधारेंदू अंग्रेजों का बनाय हुआ एक कानून है मोटर वही कलेक्ट इस कानून में ये है कि आप किसी को मोटर के नीचे कुछल कर मार दो तो छे महिने की सजा होगी और बेल कभी भी हो जाएगी आपको और इसी कानून में यवस्था है कि अगर मोटर से उतर कर आपने किसी को मार दिया तो 14 साल की सजा होगी और बेल कभी भी नहीं होगी कि मोटर से कुछल कर मारो छे महिने की सजा मोटर से बाहर किसी को जान से मार दो च्वादे साल की सज़ा ऐसा बिचितर कानून अंग्रेजो ने बनाया क्यों बनाया कि अंग्रेजों के पास फ्रूट कार उठी भारतवाषी इससे कुछलकर ङरे जाते थे अंग्रेजोंको सजा नही ओनी होझा या इसलिए ये बलातकारी को सजाना होने पाए तो हमारे देश में आज तक वही कानून चल रहा है जो अंग्रेजों ने बनाया सौ बलातकारी बलातकार करते हैं पांच को भी सजा नहीं हो पाती अधालत से 95 छूप जाते हैं ऐसा अथ्याचारी कानून है अंग्रेजों का स्वतंत्रता को इस्थाफित कराना है इसके लिए हमें बहुमत चाहिए संसप में बहुमत चाहिए समाज में भी बहुमत चाहिए और इस बहुमत को जुटाने के लिए भारत स्वाविमान अभयान काम कर रहा है आप सब इसमें मदद करें इस विनम रपेक्षा के साथ में आया आप बोलेंगे क्या मदद कर सकते हैं इस भारत वाविमान अभयान में सबसे पहली मदद आप करिए हमारे मेंबर हो जाएए और मेंबर होने के लिए एक फॉर्म भरना है वो फॉर्म आप जाने से पहले फॉर्म ले जाएए नाम पता फोन नंबर भरके हमारे प्रभारियों को दे दीजे जब आप फॉर्म जमा करेंगे तो 51 रुपई की दान राशी हमें आप से चाहिए और गाउं में रहने वाले अगर आप किसान भाई हैं शेतकरी हैं तो 11 रुपई की द हैं कि बिना रसीट के हम एक पैसाधी दान नहीं ले सकते हैं आप रसीट लेकर अपने पास समाल के रखना वो प्रमान होगा आप जो दान देंगे वो हमारे लिए फंड्स के रूप में काम आएगा हमने भारत स्वाविमन की तरफ से संकल क्लिया है कि कि किसी बड़े आदम कि से 10 कोटी रुपए लेना 15 कोटी लेना 20 कोटी लेना उससे अच्छा है भारत के एक कोटी शेंकरी नागरिकों से 10 रुपए लेना महात्मा गांदी ने जब आजादी का अंदोलन किया था तो चाराना मेंबर्शिप का एक अभियान चलाया था महात्मा गांदी 25 पैसे लेते थे चाराना लेते थे और मेंबर बनाते थे और उस समय एक कोटी 24 लाख लोगों को गांदी जीने मेंबर बनाया था उस जमाने का चाराना आज के जमाने का ग्यारे रुपए ही बैखता है तो हमने ये ग्यारे रुपए वाला अभियान भी शुरू किया है आप उसमें जुर सकते हैं, मेंबर हो सकते हैं शेदकरी भाई हैं, नागरिक हैं और शेहर में रहते हैं तो 51 रुपए जो दान देंगे वो फंड के रूप में हम इस्तेमाल करेंगे भारत स्वाविमान में और आप हमारे मेंबर बनेगे तो हमारी राजनेतिक ताकत बढ़ेगी हमें 5 कोटी लोग अगले 4 सार में मेंबर बनाने हैं ताकि 50 कोटी लोगों का समर्थन और सहयोग मिले और इस पूरे अभियान को सफल बनाना है जो मैंने आपके सामने वर्मिन किया अब आप अगर मदद करेंगे ये अभियान जल्दी होने वाला है नहीं करेंगे तो भी अभियान तो होने वाला है ये अभियान तो सफल होने वाला है आप मदब करेंगे तो जन्दी होगा नहीं करेंगे तो थोड़ा देर में होगा लेकिन होगा आप बोलेंगे इतना आत्म विश्वास क्यों है मुझे ये आत्म विश्वास इसलिए है मुझे कि इस अवियान की कमान एक सन्यासी के हाथ में है और सन्यासियों ने जब भी कोई कुरा हुआ है कि मैं दो सच्ची गतणाई सुनाता हूं अपको हमारे घुख में एक शन्यासी होजा समर्थ गुरू रामदास हुआ है हुआ हमारे भारत में दो इसी परमपराइं रही हैं संतों की पर्मपरा संयासीयों की पर तो होते हैं जैसे संत हुए तुकाराम, जैसे संत हुए गाड़गे महराज, जैसे संत हुए तुलसी दास, जैसे संत हुए कबीर दास, ये समाज को दिशा देने का काम करते हैं संतों के समान अंतर एक परंपरा रही है सन्यासियों की, सन्यासियों जो होता है, वो देश के लिए लड़ता है, जान भी देता है, समाज के लिए संगठन बनाता है, राजा बनाता है, राजा को दिशा देता है, ये सन्यासियों का काम रहा है हमारे देश के समर्ध कुरू रामदास एक बड़े पपे हुए सन्यासी थे वो संत नहीं थे सन्यासी और सन्यास धर्म की जब उन्होंने दीख्षा ली तो उनके मन में सबसे बड़ी पीड़ा क्या थी कि भारत देश में औरंग जेव नाम का एक अत्याचारी शाषट था उस औरंग जेव में पूरे देश में मारकाच मचाई हुई थी हिंदों के मंदित तोड़ रहा था जजिया कर ले रहा था हिंदों से जबर्जस्पी हिंदों को मुसल्मान बना रहा था समर्ध कुरू रामदास को वो अच्छा नहीं लगता था और मनी मन में वो बारबार ये सोचते थे कि काश कोई बीर प्रतापी राजा हैसा पैदा हो इस देश में जो इस औरंग जेव के साशन को खतम करे और इस देश में से मुगल सल्तनत को समाप्त करे और भगवान से वो प्राधना करते थे और समर्द्गुरु रामदास की प्राधना को एक बिन भगवान ने सुईकार किया और समर्द्गुरु रामदास के संकल्प को पूरा करने के लिए ईश्वर में छत्रपती शिवाजी महराज को इस देश में पैदा किया और चत्रपती शिवाजी महराज ने अपनी उम्र के सत्रवे साल में औरंग जेव को चुनोती दी और चुनोती इतनी जवर्जस्त थी कि पूरे दक्षन भारत से औरंग जेव के साशन का खात्मा हो गया और थोड़े दिन के बाद औरंग जेव खुद मर गया और मुगल सल संकल इतना प्रबल होता है तो दूसरा उधारन देता हूं आपको एक सन्यासी हुए महराष्ट में लातूर के पास के गाउं में जन्म हुआ उनका नाम था स्वामी रामतीर और यह कहानी अभी जादा पुरानी में इसाथ स्वामी रामतीर्थ ने एक संकल पिया था सन्यास श्राद है इसे भारत में ही रहना होगा और हैदरबाद का निजाम चाहे तो भारत चोड़कर पाकिस्ताइन चला गयिका वैघराबाद प्रयास्ति कि मुझे रामतीर्थ पाकिस्तान में लेकर जानी है और समर्द सुमाफ करना स्वामी रामतीर्थ का संकल था कि हैदराबाद को भारत में ही रखना है और स्वामी रामतीर्थ के संकल को पूरा करने के लिए भगवान ने सरदार बल्लब भाई पटेल को इस देश में भेज दिया और सरदार भाई पटेल ने हैदराबाद रियासत को भारत में मिला दिया सन्यासियों ने जब भी संकल लिया है ईश्वर ने बड़ी मदद की है आपको मालूमें बंगाल में 1857 का जो संग्राम हुआ आजादी का पहला संग्राम ये सारा संग्राम सन्यासियों का शुरू किया हुआ संग्राम था बंगाल में सन्यासी विद्रोह की बहुत पुरानी परंपरा रही है ये जो गाना हम गाते हैं ये जो गीत गाते हैं ना बंदे मातरम, सुजलाम, सुफलाम, मलिय जुशीतलाम, सफ्ष शामलम मातरम ये सन्यासी विद्रोह में से पैदा हुआ गीत है जो 1875 में अंग्रेजों के खिलाब बंगाल में चला था सन्यासी विद्रोह उस विद्रोह का गीत है सुजलाम, तुफलाम, मलिय, जुशितला बंकिम्चन चतरजी ने लिखा जरूर है लेकिन सन्यासी आंदोलन से प्रभावित हो के इस गीत को लिखा था हुए और सन्यासी आंदोलन उत्तर भारत में शुरू हुआ था आपको मालूमें 1850 के आसपास इस देश में परम प्रतापी परम वीरेक सन्यासी हुए उनका नाम था परम संभानिये परम पूजिनिये स्वामी दयानंद सरस्वती उन्होंने कितने क्रांतिवीरों को तैयार करके आजाली की लड़ाई में छूंक दिया अमर शहीद मंगल पांडे हो या बगत सीम हो लाललाग पत्राय हो या महात्मा हंस राज हो ये सब चेले थे परम संभानिये परम पूजिनिये स्वामी दयानंद सरस्वती तो सन्यासियोंने हमेशा इस देश को दिशा दी है और जरूर्rud फढ़ने पर इस देशके लिए कि राज सप्ता को बजला है धरम सप्ता को देश के अनपूल किया है समाज सप्ता को दिशा दिखाई है तो उसी सल्यास परंपरा की भीख्षा लिये हुए परम्पूजनी स्वामी लेकिन हमेशा नहीं रहने वाले हैं चार साल के बाद इस देश की तक्तीर बदलेगी तस्वेर बदलेगी और उस तक्तीर और तस्वीर को बदलने के लिए एक सन्यासी का संकल्प है हम सब इस संकल्प में हिस्तेदारी करें हम सब इस संकल्प में भागेदारी करें तो हमारे लिए पुन्य का काम है सफलता तो मिलने वाली है क्योंकि अभ्यान तो सन्यासी का है हम तो निमित बनेंगे इस सफलता के औ पुरानी जमाने के शहीदों की आत्मा हूं जो हमारे शरीव में प्रवेश की हूं और अधूरे काम को पूरा करने के लिए हम सब फिर से इकटे हुए हूं 587 में हम इकठे हुए थे नान साथ पेश्वा के साथ 5867 में हम इकठे हुए थे तांधिया टोपे के سाथ 1857 में हम इकठे हुए थे, 732,780 करांटिवीरों के साथ, शायद हम उनी शहीदों की आत्माएं हैं, जो आज शरीर में परवेश करके फिर कठे हुए हैं, और अपने अधूरे काम को पूरा करने के लिए हमने इस प्रत्मी पर जनम लिया है, और एक सन्यासी के नीचे आकर उन्गठन बनाया है और इस संगठन को परम प्रतापी, परम सम्माननिय है, हमारे परम बंदनिय शGold Ramedev जी के साथ मिलकर हम सपना पूरा करना चाहते हैं, आप कब इस सपने में शामिल हों, इस सपने में शामिल होकर अपने जीवन को सखल बनाएं, सार्थत बनाएं, ऐसी दिनम्र कार्थना करने के लिए मैं आया हूँ आप अगर इसमें शामिल होंगे आपको बड़ा सुकून मिलेगा और अगर नहीं शामिल होंगे तो आने वाले समय में आपके बच्चे आपसे सवाल पूछेंगे जब भारत स्वाबिमान का भियान चल रहा था तो तुम क्या कर रहे थे तब आपके पास शर्मिंदा होने के लिए एक मात रुपाए रह जाएगा तो आपको भविश्य में अपने बच्चों के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े ऐसा काम मत करिये भारत स्वाबिमान में जिर जाएए इसमें शामिल हो जाएए 1942 के आंदोलन में जिनोंने महाद्मा गांदी का सहयोग नहीं किया 1942 के आंदोलन में अंग्रेजों को भारत से भगाने के लिए जिनोंने काम नहीं किया आज वो सब लोग शरम से अपना मूँ छुपाते हुए इस देश में घूमते हैं और गौरव से कोई बात पह नहीं सकते तो आने वाले 4-5 वर्षों में हमको शरमिंदा ना होना पड़े कि हम भारत स्वाविमान में शामिल नहीं हो पाए और शरमिंदा होकर जीवन बिताए उससे अच्छा है आप गौरव अपने उपर करें गर्व करें स्वाविमान के साथ भारत के इस आंदोलन में लगे और लड़ाई को शफण करें सार्थत करें भरबखवान हमको शक्ति दे परमात्मा हमको सामर्ख दे हमको बुथि दे हमको असी ऑस दो जरूर को जरूर रभी पाएं लड़पाए ऐसी भावना के साथ आपको प्रणावर करता हूँ आपको दहन्याद देता हूं आप सब यहां बहुत दन्यवाद आप जाएंगे तो भारत स्वामिमान के मेंबर्शिप का फॉर्म लेके जाएं स्वान पर और हमारे भारत स्वामिमान से जुड़े हुए कुछ कारे करता खादी बनाते हैं सूती खादी बनाते हैं, हाथ से खादी बनाते हैं, हाथ से घुनते हैं, हाथ से चरका चलाते हैं, उनकी बनाई हुए खादी का स्टॉल है, आप उनकी थोड़ी थोड़ी खादी भी खरीदें, दो दो पांच पांच गर्जस मीटर, तो हमारे हजारों कारे करताओं को प्रप्तुन